हेलो फ्रेंड्स, आज हम एक नया ऑथर शुरू करने जा रहे हैं और फ्रेंड्स जो ऑथर है वो हमने लिया है रोमांटिक एज से। जी हाँ, रोमांटिक एज और रोमांटिक एज की अगर बात आती है तो सबसे बड़ा नाम वहाँ विलियम वर्ड्सवर्थ का आ जाता है। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ विलियम वर्ड्सवर्थ को ऑलरेडी चूंकि स्टडी कर चुके हैं, तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं नेक्स्ट ऑथर, और जो बड़ी छोटी सी ही उम्र में वो इस दुनिया को छोड़ के विदा हो गए थे, लेकिन अबाउट फोर ईयर का जो उनका लिटरेरी स्पैन रहा है, जो चार साल उन्होंने लिटरेचर लिख दिया, वो आज तक पूरी दुनिया में पढ़ाया जा रहा है। जी हाँ फ्रेंड्स, हम बात कर रहे हैं उस छोटे से ऑथर की, छोटा सा नाम लेकिन एक बड़ा सा लिटरेरी आउटपुट, यानी जॉन कीट्स की। फ्रेंड्स जॉन कीट्स की बात करें तो एक रोमांटिक पोएट थे और जो सेकंड जनरेशन रोमांटिक्स हैं उनमें जॉन कीट्स का नाम बड़े आदर के साथ लिया जाता है। क्लियर फ्रेंड्स, रोमांटिक पोएट और you can say romantic age से ये ऑथर बिलोंग करते थे और second generation of romantic poet कहे जाते हैं। Second generation of romantics. Clear friends? और इस सेकंड जनरेशन में इसके साथ साथ जो नाम आता है जॉन कीट्स के, वो आता है friends Shelley, PB Shelley and Lord Byron का। तो चलिए एक क्वेश्चन और क्लियर हो जाता है यहां से, along with PB Shelley and Lord Byron. Clear friends? अगर बर्थ की बात करें तो ये पैदा हुए इन द ईयर 1795, 1795 में मूरगेट लंदन में। 95 कहां पैदा हुए फ्रेंड्स? मूरगेट लंदन और इंग्लैंड। क्लियर? एक जो फैमिली थी वो बहुत अच्छी फैमिली नहीं थी, अच्छी भी नहीं कह सकते और फ्रेंड्स खराब ही कहेंगे, चूंकि जो फादर थे वो एक स्टेबल कीपर थे। क्लियर? स्टेबल जानते हैं जहां घोड़े रहते हैं तो उसको स्टेबल कहा जाता है। स्टेबल में देखरेख करने का काम फादर कर, करते थे। तो फादर का जो नाम था वो था फ्रेंड्स थॉमस, और क्या थे? स्टेबल कीपर। और स्टेबल कीपर थे, लेकिन जो डेथ हो गई थी फादर की वो भी फ्रेंड्स घोड़े से गिर के ही हो गई थी। घोड़े से गिर गए तो फ्रैक्चर हो गया स्कल में और उसके कारण फिर ये डेथ भी हो गई। और मदर की बात करें तो मदर थी फ्रेंड्स फ्रांसिस कीट्स। चलिए यहां लिख लेता हूं नीचे मदर।
देखिए एक चीज बता दूं आपको, ये जो ऑथर के फादर का नाम है और फादर का ऑक्यूपेशन है, इसको आप, मेरी राय है कि इसको साथ साथ लर्न करते चलें। चूंकि एक एग्जाम मुझे ध्यान है, शायद 2013 वाला ही एग्जाम था, जिसमें मुझे लगता है कम से कम 3 ऑथर्स के फादर पूछे थे, कौन थे फादर। तो ये भी एक इक्वली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, फादर कौन थे, क्या थे। बच्चे को, अ, जब एजुकेशन की बात आई तो फ्रेंड्स भेज दिया गया जॉन क्लार्क स्कूल। तो educated John Clark school. Clear friends? Father मर गए थे, कैसे गिर गए थे? अ, हॉर्स से गिर के ही फादर मर गए थे। और जब फादर मर गए तो मदर ने दूसरी शादी कर ली और बच्चे की यानी John Keats की जो परवरिश हुई वो कहाँ हुई? ग्रैंडफादर्स के पास। Clear? Father died falling from the horse and mother remarriage. Friends, इनको अप्रेंटिस्ड के लिए भेजा गया टॉमस हैमंड के पास और एक सर्जन थे, और वो सर्जन कहाँ थे फ्रेंड्स? एडमोंटन में। टॉमस हैमंड। सर्जन की स्पेलिंग भी देख लेना फ्रेंड्स, अ सर्जन कहाँ? एट एडमोंटन। और फ्रेंड्स इसके बाद जो इनकी फर्स्ट पोएम आई वो आई फ्रेंड्स 1814 में, 1814 में पहली बार राइटर ने कोशिश की, एक बच्चे ने कोशिश की, और वो पोएम थी imitation of Spenser. 1814, imitation of Spenser, first poem of Keats. Clear हुआ बात? पॉइंट क्लियर हुआ फ्रेंड्स? तो चलिए नोट कर लेते हैं। फ्रेंड्स जो इनका हेडमास्टर रहे, हेडमास्टर का बेटा रहा चार्ल्स काउडन क्लार्क, वो इनका एक फ्रेंड बना रहा और वो इनका एक मेंटर था। The headmaster's son Charles Cowden Clarke.
Charles Cowden Clarke, वो क्या रहा इनका फ्रेंड एंड मेंटर। क्लियर? 1815 में यानी 1815 में अपने आप को एक मेडिकल स्टूडेंट जो गाइज हॉस्पिटल था लंदन में, वहाँ इन्होंने रजिस्टर्ड कर दिया, यानी फॉर्मल एक मेडिकल की डिग्री लेने के लिए ये रजिस्टर्ड हो गए as a medical student in the year 1815। Medical, uh, himself as a medical student, और कहाँ फ्रेंड्स? एट गाइज हॉस्पिटल लंदन। बात क्लियर हो गई। यानी ये एक ऐसे ऑथर थे जिनके पास एक रजिस्टर्ड जो मेडिकल डिग्री थी वो थी, लेकिन ऑथर को लगा कि मुझे जो मेडिकल प्रोफेशन है उसको नहीं चुनना चाहिए, मुझे कहीं ना कहीं इंसान को अंदर से ही लगने लगता है कि भाई ये मेरे बस की बात नहीं है या मैं इसको नहीं कर पाऊँगा। एक ऐसा दौर भी रहा जो डिप्रेशन और ग्लूम का दौर रहा लाइफ में, जब मेडिकल डिग्री छोड़ दी, प्रैक्टिस छोड़ दी और क्या काम शुरू कर दिया, पोएट्री, जिससे कोई आमदनी नहीं होने वाली थी। क्लियर फ्रेंड्स? तो वो ऐसा दौर भी ऑथर का रहा है। क्लियर? यहाँ तो पॉइंट क्लियर हुआ। चलिए इसके बाद फ्रेंड्स इन द ईयर 1816, 1816 में पहली जो पब्लिश पोएम थी वो इनकी आई और वो थी एक sonnet O solitude poem, a sonnet, और सोनेट का नाम क्या था friends? O solitude, O solis, O solitude. Clear friends? 1816 में ही एक दूसरी सोनेट इन्होंने लिखी on first looking into Chapman's Homer, और जो 1816 के अबाउट ये मुझे लगता है अक्टूबर में आई थी, अक्टूबर 1816, अनदर सोनेट, और क्या थी friends? On looking, on first looking into Chapman's Homer.
क्लियर? और ये जो पोएम रही है इनकी, ये first looking into Chapman Homer, ये डेडिकेट कर दी इन्होंने, किसको कर दी फ्रेंड्स? ले हंट को। यही लिख देता हूं, डेडिकेटेड टू ले हंट। इसी साल 1816 में ही इन्हें जो रजिस्टर्ड मेडिकल जो लाइसेंस था वो मिल गया। 1816 got registered medical licence. Clear friends? और मेडिकल लाइसेंस मिल गया। और ये जो मिला ये बाय द एंड ऑफ 1816, यानी ये दिसंबर के महीने के आसपास ये इनको मिला। और लेकिन उन्होंने ये कहते हुए कि मुझे एक पोएट बनना है, एक सर्जन नहीं, इस मेडिकल लाइसेंस को छोड़ दिया। क्लियर फ्रेंड्स? और छोड़ ही दिया जब ऑथर की इच्छा नहीं थी मेडिकल मेडिसिन में जाने की, एज ए डॉक्टर प्रैक्टिस करने की, तो फिर कहाँ झुकाव हो गया ऑथर का? पोएट्री की तरफ हो गया। क्लियर फ्रेंड्स? यही लिख दूं, चलिए एक पॉइंट और, announced that he would be a poet not a surgeon. Clear? तो चलिए फ्रेंड्स नोट डाउन। फ्रेंड्स जो इनकी फर्स्ट पब्लिश्ड पोएम थी, यानी जो सोनेट थी ओ सोलिट्यूड, उसको पब्लिश करने का जो क्रेडिट जाता है वो जाता है ले हंट को, यानी ले हंट ने इनकी जो फर्स्ट सोनेट थी ओ सोलिट्यूड उसको पब्लिश किया। Leigh Hunt published his first sonnet O Solitude. O Solitude को पब्लिश किया। और कहाँ पब्लिश किया? ले हंट की एक मैगजीन चलती थी, मैगजीन का नाम था द एग्जामिनर। द एग्जामिनर में फर्स्ट टाइम वो जो ये पोएम थी ओ सोलिट्यूड ये पब्लिश हुई।
the Examiner. यानी अगर किसी को क्रेडिट जाता है इनके पोएटिक करियर की शुरुआत करने का तो वो जाता है फ्रेंड्स ले हंट को। 1817 में, 1817 में यानी अगले साल ही इनका जो फर्स्ट पोएटिक वॉल्यूम था वो आया और उसका नाम था poems. His first poetic volume, और क्या नाम था फ्रेंड्स? पोएम्स। वो पोएम्स के नाम से आया और इसमें जो इंपॉर्टेंट पोएम रही है इस वॉल्यूम में वो रही है I stood tiptoe and sleep and poetry, and sleep and poetry. और फ्रेंड्स ये जो पोएटिक वॉल्यूम था ये एक क्रिटिकल फेलियर रहा है, यानी इसने कोई इमेंस सक्सेस इसमें नहीं मिली, ये क्रिटिकल फेलियर कहा जाता है। This volume was a critical failure. Clear friends? Hunt ने इनका इसके बाद एक एसे पब्लिश किया और एसे जो था वो था थ्री यंग पोएट्स के नाम से। His essay three young poets. और अगर थ्री यंग पोएट्स की बात करें तो इसमें कौन-कौन से थे? एक तो शैली खुद थे, सॉरी एक कीट्स थे, एक शैली थे पीवी शैली, और एक पोएट और थे वो थे फ्रेंड्स रेनॉल्ड्स। यानी Keats, Shelley, Reynolds. Clear? PB Shelley भी इनके कॉन्टेम्पोरेरी रहे हैं फ्रेंड्स और उनको भी हमें कीट्स के बाद स्टडी करना है। तो ये जो वॉल्यूम था या ये जो इनका वर्क था यानी his essay three young poets, इसमें जो थ्री यंग पोएट्स की बात हो रही थी वो कीट्स, शैली और रेनॉल्ड्स की हो रही थी। फ्रेंड्स John Keats को अगर जाना जाता है तो अपनी पोएम्स के लिए जाना जाता है और इसी के साथ साथ अगर कोई चीज़ लिटरेरी इंपॉर्टेंस की रही है वो रहे हैं John Keats के लिखे हुए लेटर्स।
तो फ्रेंड्स कीट्स ने एक फ्रेंड थे इनके बेली, बेली को एक लेटर में लिखा कि what imagination seizes as beauty must be truth. Clear friends? तो Keats wrote to his friend Bailey, what imagination, what imagination seizes as beauty must be truth. Clear? इसी के साथ साथ फ्रेंड्स 1818 में यानी अठारह सौ अठारह, अठारह में इन्होंने एक वॉकिंग टूर स्टार्ट किया और वहाँ वो टूर था Scotland, Lake District and Ireland. Clear friends? In 1818 walking tour to Scotland, Ireland and Lake Districts. Clear? तो चलिए फ्रेंड्स नोट कर लेते हैं। फ्रेंड्स फैमिली में एक डिजीज़ रही है और वो डिजीज़ रही इनकी ट्यूबरक्लोसिस, और इनका जो भाई था टॉम वो भी ट्यूबरक्लोसिस से मर गया। और कहीं ना कहीं ये जो डिजीज़ थी ये इनको हेरिडिटी में मिली थी और ये डिजीज़ ऐसी रही है ट्यूबरक्लोसिस कि अगर John keats की डेथ की बात करें खुद की तो वो भी ट्यूबरक्लोसिस से हुई थी। Clear? Tuberculosis was his family disease. His brother John, sorry, his brother Tom died of tuberculosis.
Point clear friends, आगे बढ़ते हैं। देखिए, जो ऑथर को अगर पोएट बनाने का क्रेडिट जाता है तो वो किसको जाता है? वो जाता है ले हंट को। यानी ले हंट ने इनकी एज ए पोएट एस्टेब्लिश होने में पूरी हेल्प की। Helped Keats to establish as a poet. Clear friends, आगे बढ़ते हैं। एक इजाबेला जॉन्स एक एक रही है, उससे ये अबाउट 1817, 1817 के आसपास, मई के महीने की बात है, वो फर्स्ट टाइम जो इजाबेल जॉन्स थी, इजाबेल जॉन्स से इनकी मुलाकात हुई। ये जल्दी ही फ्रेंड बन गए और इन्होंने इवन अपने एक लेटर में ये स्वीकार भी किया है कि वो कहीं ना कहीं उसके प्रति जो एक सेक्सुअल अट्रैक्शन है वो इनको रहा है। क्लियर? तो Keats had attraction, sexual attraction towards Isabella Jones, Jones और visited, not visited, we should use meet, uh, met first time in May 1817, 1817 के आसपास की बात है, मई में जब फर्स्ट टाइम इजाबेला जॉन्स से मिले। और फ्रेंड्स, इनकी जो बड़ी फेमस पोएम रही हैं, the Eve of Saint Agnes and the Eve of Saint Mark, the Eve of Agnes and the Eve of Saint Marks. और इसी के साथ साथ एक और पोएम रही है ब्राइट स्टार। इन तीनों पोएम्स की जो थीम थी, इसकी थीम का जो ये जाता है क्रेडिट की, ये जो थीम कहाँ से ली गई, इस थीम में कहीं ना कहीं, अ, इजाबेला जॉन्स थी। क्लियर फ्रेंड्स, ये जो थीम सजेस्ट की गई थी ये इजाबेला जॉन्स के द्वारा सजेस्ट की गई थी। तो चलिए फ्रेंड्स नोट कर लेते हैं।
फ्रेंड्स, जो इजाबेला जॉन्स थी, थीम तो उसने सजेस्ट की, लेकिन जो ब्राइट स्टार की अगर हम बात करें तो ब्राइट स्टार में एक ऐसी प्रेमिका की बात करते हैं जिसके प्रति ये पूरी तरह समर्पित है। तो अगर ब्राइट स्टार को देखें तो ब्राइट स्टार में अगर जिक्र आता है तो वो किसको समर्पित है, वो है इजाबेला जॉन्स को। इसी के साथ साथ एक लिरिक और रहा है इनका, हस हस ओ स्वीट इजाबेल, वो भी इजाबेल जोन्स के लिए ही था। Hush hush O sweet Isabel was written for Isabella Jones. Clear friends? तो बात इजाबेला जॉन्स की हो रही है, लाइफ में इनकी आई, और इसी के साथ साथ फ्रेंड्स फर्स्ट टाइम नवंबर 18 में, यानी 1818 के नवंबर में पहली बार इनको, इनकी जो मुलाकात होती है ये मिले, और किससे मिले, वो बिलविड ऐसी है जिसको सब जानते हैं, यानी Miss Fanny Brawne. Clear friends? Frances Fanny Brawne 1818, 1818 में, और ये जो बात थी लगभग नवंबर के आसपास की थी। क्लियर फ्रेंड्स? एक पोयम जो रिफ्लेक्ट करती है, किसको रिफ्लेक्ट करती है, फैनी ब्राउन को, वो है बड़ी फेमस पोयम जो हमने सिलेबस में भी पढ़ी है, La Belle Dame sans Merci. Reflects his failure in love towards, किसके प्रति फ्रेंड्स, फैनी ब्राउन के प्रति। क्लियर हुई बात? लव इज माई रिलीजन, कि जो प्रेम है वो मेरा धर्म है। I could die for that, कि मैं इसके लिए क्या कर सकता हूँ, मैं इस प्रेम के लिए मर भी सकता हूँ। I could die for you, मैं तुम्हारे लिए मर सकता हूँ।
और ये जो लाइन है फ्रेंड्स ये एक लेटर में इन्होंने लिखा, और यहाँ जो कुड डाई फॉर यू, ये बात किसकी हो रही है, यहाँ जो यू है वो है friends Fanny Brawne. In a letter to Fanny Brawne. और ये जो लेटर रहा है वो अबाउट 1819 में ये रहा है, 1819 के आसपास में ही ये लेटर लिखा गया, जब जिसमें उन्होंने इतनी बड़ी बात कर दी कि love is my religion, I could die for that, I could die for you, कि मैं प्रेम के लिए मर सकता हूँ और मैं तुम्हारे लिए भी मर सकता हूँ। बात क्लियर फ्रेंड्स? तो चलिए नोट डाउन। फ्रेंड्स जुलाई 1818 की बात है। जुलाई 1818 में Keats caught a bad cold, बुरी तरह से इन्हें कोल्ड का असर हुआ। एक्चुअल में ये अपना जो भाई था इनका टॉम, टॉम के साथ ठहरे हुए थे। टॉम को ट्यूबरक्लोसिस हो गया था, तो ये उसकी नर्सिंग कर रहे थे, यानी उसकी हेल्प कर रहे थे उस बीमारी से रिकवर होने में। उसकी देखभाल करने के दौरान ही इनको 1818 में एक जो कोल्ड है, कोल्ड का असर हुआ। यानी कहीं ना कहीं ऐसा माना जाता था कि जो सिम्टम है ट्यूबरक्लोसिस के, वो फर्स्ट टाइम कुछ क्रिटिक्स कहते हैं कि तभी जब ये अपने भाई टॉम की सेवा कर रहे थे तभी इनमें फर्स्ट टाइम ट्यूबरक्लोसिस जो है वो दिखाई दिया। Clear friends? In July 1818 he caught a bad cold while nursing his brother Tom, who got tuberculosis. Point clear हो गया फ्रेंड्स। John keats का एक वर्क था, बड़ा फेमस वर्क रहा है फ्रेंड्स, एंडीमियन। और जो एंडीमियन है वो इन्होंने डेडिकेट किया किसको? टॉमस चैटरटन को। Was dedicated to Thomas Chatterton. बहुत पॉइंट क्लियर हो गया फ्रेंड्स। और जो एंडाइमियन रहा है, एंडीमियन, एंडीमियन को इन्होंने कहा है क्या, a trial of my power of imagination, कि मेरी जो इमेजिनेशन पावर है, इमेजिनेशन पावर का एक trial. Keats called Endymion a trial of my power of imagination. Point clear है फ्रेंड्स। ये जो वर्क था एंडीमियन, ये स्ट्रांगली क्रिटिसाइज्ड किया गया और सबसे पहले अगर क्रिटिसाइज किया तो वो कौन था फ्रेंड्स, जॉन विल्सन क्रॉकर था। जॉन विल्सन क्रॉकर ने एक मैगजीन थी द क्वार्टरली रिव्यू, द क्वार्टरली रिव्यू में फर्स्ट टाइम इस वर्क को स्ट्रांगली क्रिटिसाइज्ड किया। एक तो होता है क्रिटिसाइज करना, बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज करना। क्लियर फ्रेंड्स। तो एंडीमियन यही लिख लेते हैं। और एक्चुअल में फ्रेंड्स ये माना जाता है, बहुत सारे क्रिटिक्स ने ये भी कहा कि जो जॉन कीट्स की डेथ हुई है वो ट्यूबरक्लोसिस से नहीं मरा, बल्कि वो इस वर्क के क्रिटिसिज्म से मरा, इस वर्क को स्ट्रांगली क्रिटिसाइज किया उससे मरा। क्लियर फ्रेंड्स। लेकिन एक्चुअल में जो देखिए जो डेथ रही है उसका रीजन रहा है ट्यूबरक्लोसिस। लेकिन चूंकि एक छोटा बच्चा जिसने अभी पोएटिक करियर की शुरुआत की है, उसके किसी वर्क को आप इतना ज़्यादा क्रिटिसाइज कर दोगे कि उसका मोराल ही डाउन हो जाए, तो कहीं ना कहीं उसका असर पड़ जाता है। क्लियर फ्रेंड्स। तो John Wilson Croker in the Quarterly Review. और इसी के साथ साथ फ्रेंड्स एक दूसरे ऑथर रहे हैं, एक दूसरे क्रिटिक रहे हैं John Lockhart, John Gibson Lockhart. तो उन्होंने भी इसको क्रिटिसाइज किया। तो जो लॉकहार्ट थे फ्रेंड्स, लॉकहार्ट ने इंडाइमियन को क्रिटिसाइज किया और किसमें क्या फ्रेंड्स, वो थी Blackwood's magazine. Blackwood's magazine में भी इन्होंने इसको क्रिटिसाइज किया।
Blackwood's magazine. Clear friends? तो चलिए फ्रेंड्स, एक बड़ा डिफेमेटरी टर्म रहा है जो John keats को दिया गया, और वो क्या कहा गया, एक टर्म कोइन किया गया और वो टर्म था फ्रेंड्स कॉकनी स्कूल। तो जो कॉकनी स्कूल है वो टर्म किसने दिया, वो यही क्रिटिक जो लॉकहार्ट था, लॉकहार्ट ने इस टर्म को कॉइन किया। Lockhart coined the term Cockney school, Cockney school. और ये किसके लिए कॉइन किया, ये किया फ्रेंड्स ले हंट, हेजलिट और कीट्स तीनों के लिए। हंट, हेजलिट एंड कीट्स। और एक्चुअल में जो टर्म था ये फ्रेंड्स कैसा टर्म था, ये कोई शान बढ़ाने वाला टर्म नहीं था, ये एक डिफेमेटरी टर्म था। क्या डिफेमेटरी टर्म था, यानी निंदा करने वाला टर्म था। और फ्रेंड्स ये जो वर्ड आया है कोकनी, इस कोकनी का जो मतलब होता है, कोकनी एक्चुअल में क्या है मैं बता दूं, इंग्लैंड की एक डायलेक्ट है। डायलेक्ट समझते हैं, एक बोली है। और इवन जो ईस्ट इंग्लैंड है, ये माना जाता है कि जो सेंट मैरी ले बो की जो चर्च है उसकी जो घंटियों की आवाज़ जितनी दूर तक सुनाई देती है वहाँ तक जो भी पैदा होते हैं लोग उनको कहा जाता है कोकनी। और एक्चुअल में फ्रेंड्स देखिए, इस डिफेमेटरी टर्म को देने का मतलब ये था कि ये जो तीनों लोग थे ये कहीं किसी अच्छी यूनिवर्सिटी में नहीं पढ़े, इवन अच्छी फैमिली से नहीं थे, इसी कारण ये डिफेमेटरी टर्म इनको दे दिया गया। क्लियर फ्रेंड्स? और इवन लॉकहार्ट ने तो यहाँ तक एडवाइस दे दी थी कीट्स को कि कीट्स तुम्हारे बस की बात नहीं है पोएट्री, अपने प्लास्टर, पिल्स और जो ऑइंटमेंट बॉक्सेज है वहाँ पे चले जाओ। मीन्स जो प्रोफेशन तुम छोड़ चुके हो वो उसी को पकड़ लो, जाओ अपना जो मरहम पट्टी है वो करो। किसने कहा फ्रेंड्स? लॉकहार्ट ने कीट्स को कहा। लॉकहार्ट एडवाइज्ड कीट्स, क्या एडवाइस दी? Back to the shop mister John, इससे पहले भी कुछ वर्ड्स थे, इसलिए मैंने फ्रेंड्स यहाँ डॉट डॉट लगा दिया कि फ्रेंड्स कहाँ चले जाओ, चले जाओ उसी शॉप पे चले जाओ, back to the plaster, pills and ointment boxes, pills and ointment, O I N T M E N T, ointment boxes. बात क्लियर है फ्रेंड्स? कीट की तबीयत खराब होती जा रही थी, ट्यूबरक्लोसिस उनको अपने पूरी तरह से उन पे हावी हो चुकी थी और जो डॉक्टर्स हैं, डॉक्टर्स ने कहा कि जो कोल्ड क्लाइमेट है ये तुम्हारे लिए ठीक नहीं है, तो बेटर होगा कहीं जो वार्मर क्लाइमेट है उसमें तुम चले जाओ, ताकि कुछ तुम्हारा, ताकि जो क्यूर है वो रिकवरी है तुम वहाँ, अ, इससे ट्यूबरक्लोसिस से कर सको। Clear friends? To move to a warmer climate. Clear friends? अब वार्मर क्लाइमेट का जब सजेशन दिया गया तो कीट्स चले गए। एक फ्रेंड था इनका जोसेफ सेवरन, सेवरन के यहाँ इटली में चले गए। At the suggestion moved to his friend Joseph Severn, Joseph Severn के यहाँ चले गए और कहाँ चले गए फ्रेंड्स? इन इटली, इटली में चले गए। फ्रेंड्स तबीयत ठीक नहीं होती जा रही थी और इस तरह से ट्यूबरक्लोसिस इन पे हावी हो गई थी कि उससे बच पाना नामुमकिन था। तो 1821 में, 1821 में इनकी ट्यूबरक्लोसिस के कारण डेथ हो गई। और फ्रेंड्स 1821 में भी ये जो अबाउट था, ये फरवरी का महीना था, कोई डेट रही होगी, तो 1821 के फरवरी में in the lap of his friend, अपना जो दोस्त था यही सेवर्न Keats took his last breath, अंतिम सांस जो ली वो अपने दोस्त सेवरन की गोद में इन्होंने ली। क्लियर फ्रेंड्स, तो चलिए नोट कर लेते हैं। He was buried at Protestant cemetery Rome. जो प्रोटेस्टेंट सीमेट्री थी वहां इनको दफनाया गया, रोम। और फ्रेंड्स इसी के साथ साथ जो इनका एपिटेफ था वो क्या था? Here lies one whose name was writ in water, whose name was writ in water, कि यहाँ एक ऐसा व्यक्ति लेटा हुआ है जिसका जो नाम है वो पानी पर लिखा हुआ है। और इसके बाद जो लास्ट वर्ड है वो है twenty fourth Feb eighteen twenty one. Clear friends? और here lies one से भी कुछ वर्ड्स हैं कि here lies, here are the immortals of a young man dot dot dot, फिर लास्ट की जो लाइन है वो मैंने आपको यहाँ दे दी। फ्रेंड्स जो फ्रेंड थे इनके लेहंट, लेहंट ने तो यहाँ तक कह दिया कि जॉन कीट्स की जो डेथ हुई है वो ट्यूबरक्लोसिस से नहीं हुई, बल्कि जो क्वार्टरली रिव्यू में जो एंडाइमियन पे अटैक हुआ है उसके कारण लेहंट ने कहा कि जॉन कीट्स की उस अटैक के कारण डेथ हुई। पीवी शैली ने अपनी एक पोएम फ्रेंड्स जो एडोनिस पोएम उनकी रही है उसमें जॉन कीट्स को मेमोराइज किया है। Memorizes Keats in his poem Adonais.
क्लियर फ्रेंड्स, तो बहुत सारी बातें हमने Biography की सीख ली, ऑथर के बारे में सारी चीज़ें हमने जान ली। लेक्चर भी फ्रेंड्स मुझे लगता है आज काफ़ी लेंदी हो गया, बोर भी आप हो रहे होंगे, तो कोई बात नहीं फ्रेंड्स, इस बोरियत से ही निकल के हमें हमारा जो रास्ता है वो हमारी सक्सेस की तरफ जाता है। और फ्रेंड्स एक्चुअल में देखिए एक चीज़ क्लियर कर दूं, जो लेक्चर्स हैं वो आपको रेगुलर वे में मिल रहे हैं और मिलते रहेंगे, और कोशिश है मेरी कि आपके एग्ज़ाम से पहले ये सारा सिलेबस आपको मिल जाए। इसी बीच कुछ लोगों के सजेशंस हैं, कुछ की डिमांड है कि जी हमें जो चैनल पे पीडीएफ नोट्स हैं, जो भी आपने पढ़ाया है उसको अवेलेबल करा दूँ। फ्रेंड्स देखिए लेक्चर जो चल रहे हैं ये फ्री ऑफ कॉस्ट हैं, इसमें आपको कुछ पे नहीं करना है। लेकिन अगर आप बात पीडीएफ की करते हैं तो जो पीडीएफ है वो फ्रेंड्स फ्री नहीं है, वो पेड है। कितना है, कैसा है, हालांकि अभी काम चल रहा है चैनल पे, जितने भी टॉपिक्स मैं करा चुका हूँ, चाहे वो आपकी वर्ड पावर हो, नॉर्मन लुइस हो, या आपकी कंप्लीट ग्रामर हो, या जितने भी ऑथर्स हों, वो सब वो डिजिटल फॉर्म में वो तैयार हो रहे हैं। हो सकता है एक दो दिन उनको लग जाए अभी तैयार होने में फ्रेंड्स। तो उसके बाद जो है ये अब तक जितना भी चैनल पे आपका मटेरियल है ये सारा मटेरियल डिजिटल फॉर्म में रिसेंटली आपको तैयार हो जाएगा। उसके बाद एक चार्जेज हैं वो मैं अनाउंस कर दूंगा, और जिसको वो परचेज़ करना है पूरा पैकेज, मीन्स जो अगर आपको टाइम सेव करना कोई चाह रहा है, देखिए बेटर तो है कि आप उसको नोट डाउन करते रहें, लेकिन अगर आपको लग रहा है मेरे पास टाइम नहीं है तो उसके लिए फ्रेंड्स आपको एडिशनल पे करना पड़ेगा और उसको जो, अ, सॉफ्ट कॉपीज़ हैं वो आपको अवेलेबल हो जाएंगी। तो उसकी भी एक कम्युनिटी टैब में मैं एक अनाउंसमेंट रिसेंटली मैं कर दूंगा, तो जो चाहते हैं वो इच्छुक हों वो वहाँ मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Now thanks for watching this. Hello friends, हम सीख रहे हैं John Keats. Friends John Keats की Biography हम डिस्कस कर चुके हैं। Now we are going to discuss important works of John Keats. Friends जितने भी John Keats के इंपॉर्टेंट वर्क्स रहे हैं हम सबको स्टडी करने जा रहे हैं। तो फ्रेंड्स लेक्चर बड़ा इंटरेस्टिंग और बड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स लेट्स स्टार्ट। हम कुछ कोट्स डिस्कस करते हैं और ये एक सोनेट थी on first looking into Chapman's Homer. देखिए फ्रेंड्स ये जो सोनेट थी ये थी एक पेट्रार्कन सोनेट, और पेट्रार्कन सोनेट का मतलब होता है वो दो चीज़ों से मिलके बनी होती है, एक उसमें ऑक्टेव होता है और एक सेस्टेट होता है। यानी पहली आठ लाइन ऑक्टेव कहलाती है और बाद की जो छः लाइन है वो क्या कहलाती है, वो सेस्टेट कहलाती है। तो जो सोनेट है, सोनेट में आप जानते हैं फोर्टीन लाइन्स होती हैं। तो इस वर्क की अगर बात करें तो ये क्या है, पेट्रार्कन।
सोनेट, यानी 8 लाइंस एंड प्लस 6 लाइंस। ये कहलाती हैं ऑक्टेव और ये कहलाती हैं सेस्टेट। क्लियर फ्रेंड्स? ये जो वर्क कंपोज किया गया, इनके एक फ्रेंड थे काउडन क्लार्क। क्लार्क के साथ इन्होंने सबसे पहले इस वर्क को पढ़ा और पढ़ने के बाद होमर को पढ़ा, यानी कि, और होमर पढ़ने के बाद इन्होंने अपने फ्रेंड के साथ जब होमर पढ़ा तो अक्टूबर 1816 में, यानी 1816 में उन्होंने इस वर्क को लिख दिया, कंपोज कर दिया। 1816, just after reading Homer with his friend Clark. Clear friends? और इसमें एक बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन आती है, much have I travelled in the realm of gold. Much have I travelled in the realm of gold. और रील्म ऑफ गोल्ड से मतलब है फ्रेंड्स कि मैंने जो रील्म्स ऑफ गोल्ड है, कि मैंने जो रील्म कहते हैं किंगडम को, ऑफ गोल्ड कहते हैं सोने को, यानी मैंने जो सोने के जो राज्य हैं उनका मैंने भ्रमण किया है। और कितने राज्यों का, बहुत सारे मैंने जो गोल्डन रील्म है, गोल्डन किंगडम्स है, उनका मैंने भ्रमण किया है। And many goodly states and kingdom seen, and many goodly states and kingdoms seen. और बहुत सारे मैंने जो स्टेट हैं और किंगडम्स हैं, अच्छे रियासतें हैं, अच्छे राज्य हैं, वो मैंने देखे हैं। क्लियर फ्रेंड्स? तो ये दो लाइन इस कोट से हैं और इस पोएम से हैं। आगे बढ़ते हैं। Then felt I like some watcher of the skies. और फिर मैंने कैसा महसूस किया, मैंने ऐसा महसूस किया कि जैसे कोई वॉचर ऑफ द स्काईज, यानी कोई आकाश का अध्ययन करने वाला, जो स्टार्स का अध्ययन करने वाला कोई व्यक्ति होता है। Clear friends? Then felt I like the watcher of skies, कि फिर मुझे कैसा महसूस हुआ, मुझे ऐसा महसूस हुआ कि जैसे कोई वॉचर ऑफ स्काईज मीन्स कोई स्टार्स की स्टडी करने वाला होता है या आसमान को स्टडी करने वाला कोई व्यक्ति होता है। When a new planet swims into his ken, into his ken. अब देखिए क्या मतलब हुआ इसका कि जैसे कोई एक नया planet swims into his can, K E N can, ये उस कैन की बात हो रही है जिसमें हम मार्केट से तेल भर के लाते हैं या कोई लिक्विड लाते हैं। तो कह रहा है कि जब मुझे ऐसा लगा, जब मैंने होमर को पढ़ा कि जैसे कोई वॉचर होता है, इसका वॉचर होता है, उसको कोई नया स्टार मिल जाता है, जो उसकी खुशी होती है वही मुझे महसूस हुई। और जैसे कि किसी स्टार वॉचर को कोई नया प्लेनेट मिल जाता है, तो जैसे नया प्लेनेट मिल जाता है उसे जिस तरह की प्रसन्नता होती है वही प्रसन्नता मुझे चापमैन को पढ़ के हुई, चापमैन के होमर को पढ़ के हुई। क्लियर फ्रेंड्स? तो चलिए note down. Friends next poem की बात करते हैं और नेक्स्ट पोएम है एंडीमियन, जो पब्लिश हुई 1818 में। एंडीमियन पब्लिश्ड इन 1818। और फ्रेंड्स ये क्या है? A long narrative poem. Clear? ये जो पोएम है ये बताती है ग्रीक मिथ को, और किसकी है जो ग्रीक मिथ, वो है फ्रेंड्स मून गॉडेस है सिंथिया। सिंथिया की जो एंडीमियन है एक ग्रीक यूथ है, उसके साथ जो लव स्टोरी है उसको ये पोएम बताती है। Deals with the Greek myth of the moon goddess Cynthia with, और किसके साथ friends? A Greek youth Endymion, Cynthia for a Greek youth एंडिवियन। बात क्लियर? और इस पोएम की जो फर्स्ट लाइन है, बड़ी फेमस फर्स्ट लाइन है friends, a thing of beauty is a joy forever. Thing of beauty is a joy forever, कि जो सुंदर वस्तुएं होती हैं वो हमेशा के लिए आनंददायी होती है। और ह्यूमन नेचर है, हर व्यक्ति सुंदर वस्तु को देखना चाहता है, सुंदर वस्तु को पाना चाहता है। तो जो सुंदर वस्तु है वो क्या है, वो हमेशा आनंददायी होती है। क्लियर फ्रेंड्स? और ये जो पोएम इन्होंने डेडिकेट की, वो डेडिकेट कर दी किसको, चैटरटन को। चैटरटन। क्लियर? इस पोएम की आगे बात करें तो ये जो पोएम लिखी गई है, ये लिखी गई है फ्रेंड्स आयम्बिक पेंटामीटर में। राइमिंग स्कीम जो है इसमें वो क्या है, आयम्बिक पेंटामीटर। आयम्बिक पेंटामीटर में। और आयम्बिक पेंटामीटर जिसको हम दूसरा नाम भी जानते हैं, और वो क्या नाम है इसका, हेरोइक कपलेट। क्लियर फ्रेंड्स? ये जो पोएम है ये फोर पार्ट्स में बटी है, यानी फोर बुक में बटी है, और जिसमें अप्रॉक्स वन थाउजेंड लाइन ईच बुक में है, यानी अबाउट फोर थाउजेंड लाइंस की ये पोएम है। Divided into four books, thousand lines each. Clear friends? तो चलिए नोट कर लेते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट पोएम है इजाबेला। देखिए जो इजाबेला है इसका जो सबटाइटल है वो है the pot of basil, the pot of basil. और ये पोएम आई फ्रेंड्स एटीन एटीन में, अठारह सौ अठारह में। ये भी एक नैरेटिव पोएम है, और नैरेटिव पोएम होने के साथ साथ अगर हम बात करें तो ये पोएम लिखी गई है ओटेवा रायमा में।
Ottava rima. Clear friends? ये एक कहानी बताती है एक यंग वुमन की जिसकी फैमिली एक नोबल ओलिव ट्री के साथ उसकी शादी करना चाहती है, लेकिन जो इजाबेला है वो प्रेम करती है लोरेंजो से। और लोरेंजो कौन है फ्रेंड्स? जो उसके ब्रदर हैं उनका वो एम्प्लॉय है। तो इजाबेला लव्स लोरेंजो। जब भाइयों को पता लगता है कि बहन ने इस तरह शादी कर ली है तो जो उसके ब्रदर्स हैं वो क्या करते हैं, लोरेंजो का मर्डर कर देते हैं और उसकी बॉडी को बैरी कर देते हैं, यानी दफना देते हैं। Her brothers murder Lorenzo and bury his body. बात क्लियर फ्रेंड्स? और देखिए जो पोयम है इजाबेला, जो सेंट ऑफ एग्नीज थी, द ईव ऑफ सेंट एग्नीज थी, उसकी एक प्रीकर्सर पोयम मानी जाती है। It was a precursor poem of the eve of Saint Agnes. Clear friends? तो चलिए नोट करते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट पोएम है लेमिया। लेमिया में क्या है, ये एक नैरेटिव पोएम है। First appeared in the volume, जो पहली बार अपीयर हुई वो Lamia, Isabella, the saint of the eve of Saint Agnes and other poems के नाम से ये पोएम आई और ये पब्लिश हुई। कब? इन जुलाई 1820 में। Clear friends? A narrative poem published in July 1820। और वॉल्यूम कौन सा था फ्रेंड्स? वॉल्यूम था Lamia, Isabella, the eve of Saint Agnes and other poems.
इस वॉल्यूम में ये पोएम पब्लिश हुई। और ये जो इसकी थीम रही है वो कहाँ से रही है फ्रेंड्स? जो बर्टन थे एक ऑथर, बर्टन की द एनाटॉमी ऑफ मेलनकली, तो वो इसका सोर्स रहा है। Burton's anatomy of melancholy. Clear friends? इसमें एक्चुअल में जो लेमिया है ये एक लेडी है और इस ये क्या है, एक सरपेंट वुमन है, a serpent woman. Clear friends? और एक गॉड हर्मीज है, गॉड, गॉड हर्मीज से ये मिल जाती है। जब ये एक निम्फ की सर्च में होती है, निम्फ की तलाश में होती है, तो अचानक ये किससे मिल जाती है? गॉड हर्मीज से मिल जाती है। Clear friends? God Hermes comes across Lamia while searching for a nymph. Clear friends? इसके बाद नेक्स्ट पोएम आती है लेमिया के बाद हाइपेरियन, जो आई 1818 में, 1818 में, 1818 में। और फ्रेंड्स ये जो मॉडल्ड थी ये थी highly modelled on Paradise Lost, Paradise Lost पे ये आधारित थी। और ये क्वेश्चन फ्रेंड्स कई बार आया है कि ये जो पोएम है ये किस पे बेस्ड है या पैराडाइज लॉस्ट पे कौन सी पोएम बेस्ड है। और जो हाइपेरियन है इसकी अगर राइमिंग की बात करें तो ये लिखी गई है फ्रेंड्स ब्लैंक वर्स में, written in the blank verse. और फ्रेंड्स इसी के साथ साथ एक चीज और है, एक बड़ी फेमस लाइन आती है, the first in beauty shall be first in might, कि जो सुंदरता में प्रथम होता है उसको शक्ति में भी प्रथम होना चाहिए। Clear friends? The first in beauty shall be first in might. Clear? तो चलिए friends note down. Friends next poem हम लेते हैं the eve of Saint Agnes. The eve of Saint Agnes. देखिए पोएम आई 1819 में, यानी ये लिखी गई फ्रेंड्स कंपोज्ड इन 1819, 1819 में। और ये जो फ्रेंड्स पोएम रही है ये एक रोमांटिक नैरेटिव पोएम रही है। क्या friends? Romantic narrative poem. Poem friends compose तो 1819 में रही, लेकिन अगर पब्लिश्ड की बात करें तो पब्लिश्ड अगले साल हो गई थी, यानी 1820 में। लॉन्ग नैरेटिव पोएम रही है और पोएम के साथ साथ ये जो लिखी गई है ये स्पेन, स्पेंसेरियन स्टेंजाज में ये पोएम लिखी गई है, written in Spenserian stanzas. Clear friends? अब ये जो पोएम एक्चुअल में एक ऐसे फोक बिलीफ है, एक ऐसा उस पे बेस्ड रही है। और वो फोक बिलीफ क्या है कि जो ईव ऑफ सेंट एग्नीज होती है, अगर उस पे कुछ कोई जो राइट्स वहाँ परफॉर्म किए जाते हैं सेंट एग्नीज की ईव पे, तो उसमें एक विश्वास है, एक ऐसी मान्यता है कि कोई लड़की है अगर वो उस ईव पे कुछ राइट्स हैं वहाँ अगर वो परफॉर्म करती है तो उसे जो उसका फ्यूचर हस्बैंड है उसको वो सपने में देखती है। Clear friends? Based on the folk belief that a girl could see, और किसको देखती है? Her future husband in a dream, सपने में देखती है। कब देखती है friends? If she performed some rites on the eve of Saint Agnes.
On the eve of Saint Agnes. अब हम बार बार ईव की बात कर रहे हैं, ईव ऑफ सेंट एग्नीज, तो ईव ऑफ सेंट एग्नीज है क्या? ये एक्चुअल में फ्रेंड्स जो 20 जनवरी है एवरी मंथ, वो ईव ऑफ सेंट एग्नीज मानी जाती है, क्योंकि एक फेस्टिवल होता है सेंट एग्नीज फीस्ट। वो जो फीस्ट परफॉर्म होता है वो होता है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जनवरी को, तो 21 जनवरी को वो परफॉर्म होता है। तो उसकी जो ईव है सेंट एग्नीज की वो मानी जाती है 20 जनवरी, सेंट एग्नीज ईव 20 जनवरी। और जो फीस्ट है सेंट एग्नीज फीस्ट वो है फ्रेंड्स ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी। बात क्लियर है? कीट्स ने ये पोएम जो लिखी फ्रेंड्स वो जब चेस्टेस, काइचेस्टर में रह रहे थे तब उन्होंने इस पोएम को लिखा। While he was staying Chichester. Clear friends? तो चलिए नोट कर लेते हैं। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट पोएम की बात करते हैं, और ये आपकी पढ़ी हुई पोएम है, बड़ी famous poem La Belle Dame Sans Merci, a beautiful lady without mercy. ये पोएम फ्रेंड्स जो कंपोज की गई वो की गई 1819 में। देखिए कंपोजिशन ईयर में दे रहा हूँ, हालांकि जनरली पूछे नहीं जाते कंपोजिशन ईयर। और ये जो पोएम है अगर इसकी फॉर्म की बात करें तो ये है फ्रेंड्स एक lyrical ballad. It is a kind of lyrical ballad. Clear? और फ्रेंड्स ये बताती है एक नाइट, और नाइट का पैशन बताती है किसके प्रति, एक फेयरी के प्रति, और hopeless passion of a knight for a fairy lady. और वो नाइट किस तरह भटकता है। और एक्चुअल में ये माना जाता है कि ये जो फ्रेंड, ये जो पोएम है, ये जो कीट की ऑटोबायोग्राफी है, मीन्स ऑटोबायोग्राफिकल एलिमेंट है। जो नाइट है वो वास्तव में कीट्स खुद है, और जो वो फेयरी है वो है उनकी beloved Fanny Brawne. Clear friends? Poem deals with A hopeless passion of a knight for a fairy. और ऑटोबायोग्राफिकल एलिमेंट क्या है? Keats, Keats love for Fanny Brawne. Point clear हो फ्रेंड्स? पोएम की ओपनिंग लाइन है, O what can ail thee knight at arms alone and palely loitering. Opening lines, O what can ail thee knight at arms, O what can ail thee knight at arms alone and palely loitering. अरे नाइट एट आर्म्स, अरे शस्त्रों से सुसज्जित सैनिक, व्हाट कैन एल दी, तुम्हें क्या प्रॉब्लम है, व्हाट्स एल विद यू, क्या प्रॉब्लम है, and why are you loitering here alone and palely, means तुम पीले पड़े हुए दिख रहे हो और अकेले तुम यहाँ क्यों घूम रहे हो। क्लियर फ्रेंड्स? एक और बड़ी फेमस लाइन आती है, I see a lily on thy brow. और ये किसका एग्जाम्पल है फ्रेंड्स? एक मेटाफर का एग्जाम्पल है ये कि I see a lily on thy brow, की जो तुम्हारी ब्रो है, आई ब्रो है, उस पर मुझे क्या दिखाई देती है, एक लिली फ्लावर मुझे दिखाई देता है। क्लियर फ्रेंड्स? तो चलिए नोट कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट पोएम है ओड टू इंडोलेंस। और ये जो ओड टू इंडोलेंस है, यहाँ जो वर्ड है फ्रेंड्स इंडोलेंस, इंडोलेंस क्या होता है? इंडोलेंस कहते हैं लिथार्जी को। कभी-कभी हम ऐसे आलस में होते हैं कि बस मन है तो पड़े हैं तो पड़े ही हैं, लेकिन सारी चीज़ें हमें पता होती है। तो जो आलस है वो, वो क्या कहलाती है, वो लिथार्जी है, वो क्या कहलाती है, वो कहलाती है फ्रेंड्स इंडोलेंस। ये जो पोएम लिखी गई friends, composed in the month of spring in 1819, spring में लिखी गई 1819 में।
क्लियर? ये एक टेन लाइन स्टेंजाज में लिखी गई है। और फ्रेंड्स ये जो पोएम इन्होंने लिखी, एक इससे पहले एक पोएम आई थी ode to melancholy, ode to melancholy के जस्ट आफ्टर ये पोएम लिखी और इसके कुछ महीने बाद इन्होंने लिखी थी टू ऑटम। और इसकी जो ओपनिंग लाइन है बड़ी प्यारी लाइन है, one morn before we, one morn before me were three figures seen. One opening line, one morn before me three figures seen, कि एक दिन मुझे क्या दिखाई दिया, मेरे सामने थ्री फिगर्स आई, तीन फिगर्स आई, तीन चित्र आए। और एक्चुअल में जो थ्री फिगर्स हैं ये किसकी बात हो रही है, ये क्वेश्चन बन पड़ता है कि ये थ्री फिगर्स कौन है। तो ये friends love, ambition and poetry. The three figures are love, ambition and poetry. Clear? तो ये थ्री फिगर्स मेरे सामने आई और एक्चुअल में ऑथर कहते हैं कि पहले तो मैं उनको नहीं पहचान सका, जब वो मेरे सामने से गुजरी तो मैं नहीं पहचान सका, लेकिन थर्ड टाइम जब वो तीसरी बार गुजरी, पहली बार गुजरी नहीं पहचाना, दूसरी बार पास हुई नहीं पहचाना, लेकिन जब वो मेरे सामने तीसरी बार गुजरी तब मैंने उनको पहचान लिया। The author could recognize them third time, तीसरी बार उनको पहचाना। Clear friends? While they were passing third time, short कर दिया मैंने यहाँ। पेन हैड नो स्ट्रिंग, कि जो दर्द है, दर्द में अब कोई चुभन नहीं है। And pleasure's wreath no flower, and Pleasure's wreath hath no flower. ये इस पोएम की एक लाइन है कि जो पेन है, पेन हैड नो स्टिंग, कि दर्द में अब कोई चुभन नहीं है। मैं ऐसी स्टेज पे हूँ, ऐसा मैं फील कर रहा हूँ कि जो दर्द है वो मुझे कोई पीड़ा नहीं दे रहा है। एंड प्लेजर्स रैथ, और जो आनंद है, जो सुख है, सुख की जो माला है, रैथ कहते हैं फ्रेंड्स गार्लैंड को, जो सुख की माला है, हैड, हैथ नो फ्लावर, कि उसमें कोई फूल नहीं है। कि अब दर्द में भी मुझे कोई चुभन नहीं दिख रही है और जो सुख है मुझे सुख भी नहीं दिख रहा है, यानी सुख में भी, सुख की माला में भी कोई फूल मुझे नहीं दिखाई दे रहा है। और फ्रेंड्स एक इसकी थीम की अगर पोएम की बात करें तो वो थी castle of indolence, castle of indolence से ली गई है। क्लियर फ्रेंड्स? और किसकी पोएम थी? थॉमसन की, Thomson's castle of indolence. Clear हो गई बात फ्रेंड्स? कासल ऑफ इंडोलेंस से ली गई थॉमसन की पोएम से। तो चलिए फ्रेंड्स नोट भी कर लेते हैं साथ साथ। फ्रेंड्स नेक्स्ट पोएम हम डिस्कस करते हैं ओड टू साइकी। अब देखिए जो पोएम है ओड टू साइकी, इसमें बड़ी फेमस लाइन आती है, their lips touch not but had not bade adieu. Their lips touch not, कि उनके जो लिप्स थे, देयर लिप्स टच नॉट, वो लिप्स आपस में मिले हुए नहीं थे, but had not bade adieu, bade adieu, लेकिन वो अलग भी नहीं थे, कभी अलविदा भी वो नहीं कह चुके थे। क्लियर? तो ये, ये कोट इस पोएम से आ जाती है ये लाइन। और इसके अलावा पोएम की अगर, अ, रिटर्न और कंपोजिशन ईयर की बात करें तो जो पोएम लिखी गई थी फ्रेंड्स, ये लिखी गई थी 1819। इसका जो सोर्स रहा है वो रहा है legend of Psyche, legend of Psyche.
ये इसका सोर्स रहा है फ्रेंड्स। और एक्चुअल में ये जो कहानी कही गई थी वो एपुलियस था। एपुलियस ने जो गोल्डन एज था वहाँ ये जो कहानी कही थी तो वो इसका सोर्स रही है। और एक जो लीजेंड है, लीजेंड में एक्चुअल में जो साइकी है ये फ्रेंड्स एक ग्रीक किंग थे, ग्रीक किंग की छोटी बेटी, ग्रीक किंग की बेटी थी जिसको प्रेम हो गया था क्यूपिड से। और क्यूपिड कौन है फ्रेंड्स? जो एफ्रोडाइट का बेटा कहा जाता है, माना जाता है। Psyche was the daughter of a king and she falls in love with Cupid, the son of Aphrodite. Clear friends? तो चलिए नोट कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट ओड है ओड टू ऑटम। और देखिए जो जॉन कीट्स थे उनकी जो ओड थी वो बड़ी फेमस रही है और इसलिए हमें स्टडी भी इनको करना थोड़ा थोड़ा ज़रूरी है। ये कंपोज हुई फ्रेंड्स सितंबर 1819 में। और अगर इसकी बात करें तो ये जो ऐसी ओड है जिसको कहा जाता है most perfect ode of John Keats. Clear friends? Most perfect ode of John Keats, John Keats की परफेक्ट ओड। और इसकी जो ओपनिंग लाइन है वो है फ्रेंड्स सीजन ऑफ मिस्ट्स। और मिस्ट किसे कहते हैं फ्रेंड्स? मिस्ट कहते हैं धुंध को, कोहरे को। And mellow fruitfulness, mist and mellow fruitfulness.
ये इसकी ओपनिंग लाइन है कि जो मिस्ट का सीजन था और इसी के साथ साथ जो मेलो फ्रूटफुलनेस, मेलो कहते हैं फ्रेंड्स राइप को, राइप स्वीट या ज्यूसी को मेलो कहा जाता है। तो मेलो फ्रूटफुलनेस की जो पके हुए फलों का मौसम, और कैसा मौसम, सीजन ऑफ मिस्ट, मिस्ट का मौसम, पके हुए फलों का मौसम। और एक लाइन और आगे कही है इसमें कि close bosom friend of maturing sun, close bosom friend of maturing sun, कि close bosom friend, close friend, किसका क्लोज फ्रेंड, मैच्योरिंग सन, यानी जो चढ़ता हुआ सूरज है उसका घनिष्ठ मित्र। क्लियर फ्रेंड्स, तो बहुत ज़्यादा इस ओड में नहीं था। चलिए अब आगे बात, बात कर लेते हैं ओड टू मेलनकली। और मेलनकली की बात करें तो फ्रेंड्स ये भी 1819 में ही आई और एक ऑथर थे बर्टन, बर्टन की जो एनाटॉमी ऑफ मेलनकली है वो इसका सोर्स रही है, बर्टन्स एनाटॉमी ऑफ मेलनकली, ये इसका सोर्स रही है फ्रेंड्स। और एक्चुअल में जब ये पोएम लिखी मेलनकली, देखिए मेलनकली का मतलब होता है उदासी, तो ऑथर जो थे वो मेलनकली के मूड में थे जब उन्होंने ये पोएम लिखी। और एक बड़ी फेमस लाइन आ जाती है इस पोएम की, शी ड्वेल्स विद ब्यूटी और beauty that must die. She dwells with beauty, beauty that must die, कि वो सुंदरता के साथ रहती है और कैसी सुंदरता, दैट मस्ट डाई, उस सुंदरता तो को जो क्या है वो नष्ट हो जाना है। और फ्रेंड्स जो एक्चुअल में मेलनकली की जो थीम रही है वो ब्यूमा और मिल्टन से भी मिलती जुलती है। जो ब्यूमा थे treats the theme of Beaumont and Milton. Clear friends? तो लेक्चर भी फ्रेंड्स आई थिंक काफ़ी लेंदी हो गया, तो हमें यहाँ लेक्चर अपना आज ख़त्म कर देना चाहिए। और कुछ और पोएम्स बची हैं जॉन कीट्स की, इसी के साथ साथ कीट्स की जो बायोग्राफी है और बायोग्राफी के साथ साथ और बहुत सारे क्रिटिकल रिमार्क्स या बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रह जाते हैं, उनको हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर अप कर लेंगे आई होप। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट लेक्चर में। आपको लेक्चर कैसा लगा अपनी राय मुझे कमेंट करके ज़रूर दें। Now thanks for watching this video. Hello friends, पिछले कई दिनों से आपके प्रोजेक्ट में बिजी होने के कारण मैं जॉन कीट्स पे कुछ नया नहीं दे पाया और एक्चुअल में फ्रेंड्स जॉन कीट्स की क्या कुछ नया काम हम कर ही नहीं पाए। तो चलिए अब हम अपने रेगुलर वे में हमारी जो क्लासेस चल रही हैं यानी लिटरेचर की, उनको हम आगे बढ़ाते हैं। तो फ्रेंड्स जॉन कीट्स पे हमने दो लेक्चर हमारे आ गए थे, उसके बाद अभी और काम हमें करना है जॉन कीट्स पर। और ये मान के चलिएगा एक आज का लेक्चर है और इसके बाद एक लेक्चर और आएगा जॉन कीट्स पे। तो चलिए फ्रेंड्स आज का लेक्चर हम स्टार्ट करते हैं और आज के लेक्चर में हम बात करेंगे जॉन कीट्स के जो इंपॉर्टेंट वर्क्स हम कर रहे थे पॉइंट वाइज, उन वर्क्स को हम यहाँ डिस्कस करते चलते हैं। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट वर्क जो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है ode to a Grecian urn. Urn देखिए एक्चुअल में ये जो ग्रीसन यहाँ वर्ड लिखा है ये आया है ग्रीस से, और ग्रीस से यानी आप कह सकते हैं कि यूनानी, चूँकि जो ग्रीस है ग्रीस को आप यूनान कहते हैं, तो यहाँ इस ग्रीसन का मतलब है यूनानी। और जो अर्न है, अर्न कहते हैं फ्रेंड्स किसी पॉट को, किसी कलश को, जिसे हम सिंपली, सिंपल वे में कलश कहते हैं। तो ये ग्रीसन अर्न क्या है, एक यूनानी कलश है। ये जो पोएम लिखी गई यानी ये जो ओड लिखी गई ये फ्रेंड्स 1819 में ये लिखी गई। और इसमें अगर बात करें तो बड़ी फेमस एक कोट हमारी आती है, heard melodies are sweet but those unheard are sweeter, कि जो मेलोडीज, जो गीत सुने होते हैं वो स्वीट होते हैं, लेकिन जो गीत अनसुने होते हैं वो और भी मीठे होते हैं। जैसे हम कह सकते हैं कि दूर के ढोल सुहावने लगते हैं, बस कुछ कुछ वही सेंस यहाँ इस कोट में आता है कि heard melodies are sweet but those unheard are sweeter. अब देखिए मीनिंग एक बार और समझ लेते हैं कि हर्ड मेलोडीज आर स्वीट, कि जो मेलोडीज जो हमने सुनी है, जो गीत हमने सुने हैं वो मीठे होते हैं, लेकिन जो गीत अनहर्ड हैं, जो अभी हमने नहीं सुने, वो कैसे होते हैं, वो और मीठे होते हैं। क्लियर फ्रेंड्स? एक और बड़ी फेमस कोट यहाँ आती है, thou still unravished bride of quietness, bride of quietness. अब देखिए मीनिंग क्या हुआ इस लाइन का, thou still unravished bride of quietness. Friends, bride कहते हैं दुल्हन को और क्वाइटनेस कहते हैं शांति की। किसकी दुल्हन? शांति की। और अभी तक कैसी है? अनरेविज्ड। तो अनरेविज्ड का मतलब होता है अनटच्ड। क्लियर? यानी एक ऐसी दुल्हन, शांति की एक ऐसी दुल्हन जिसको अभी तक छुआ नहीं गया, यानी अभी तक अछूती दुल्हन है किसकी? शांति की। क्लियर फ्रेंड्स? अच्छी कोट है, अक्सर ये दोनों कोट आ जाती है इस पोएम से, तो इसलिए ये यहाँ मैंने ले ली है। और फ्रेंड्स अगर देखिए ये जो कोट है, ये जो अर्न है, यहाँ अर्न को जॉन कीट्स ने कुछ कहा है, और क्या कहा है? वो कहा है sylvan historian. Keats called the urn sylvan historian. अब देखिए जो इस अर्न को क्या कहा है, सिल्वन हिस्टोरियन। अब सिल्वन हिस्टोरियन यानी अब सिल्वन हिस्टोरियन क्यों कहा है, क्योंकि ये जो है ये हिस्ट्री बताते हैं किसकी, किसी देश की हिस्ट्री ये जो अर्न है वो बताते हैं। यानी जो कलश होता है वो किसी भी देश का सिंबल होता है, किसी भी देश की कल्चर का एक हिस्ट्री बताने वाला एक माध्यम होता है। क्लियर फ्रेंड्स? कि एक बड़ी फेमस लाइन जो अक्सर एग्जाम में आती ही आती है, और वो क्या है, beauty is truth, truth beauty, beauty is truth, ट्रूथ ब्यूटी, कि जो ब्यूटी होती है, सुंदरता होती है, वो क्या होती है? वो सत्य होती है, और जो सत्य होता है वो सुंदरता होती है, यानी सत्य ही सुंदर होता है। ये लाइन बड़ी फेमस कोट है और फ्रेंड्स ये कोट ऐसी ही है जैसी एक कोट हमने और पढ़ी थी, fair is foul, fair is foul और फाउल इज फेयर, कि जो अच्छा है वो बुरा है और जो बुरा है वो अच्छा है। याद आ रहा होगा कौन से प्ले की है, तो अगर याद आ रहा है तो फ्रेंड्स कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा मुझे, ताकि मुझे भी लगे कि आप वास्तव में पढ़ रहे हैं। Clear? Fair is foul, foul is fair. तो फ्रेंड्स इस कोट की बात करें तो देखिए इस, इसमें क्या है, ये जो पहला फ्रेज है राइटर बाद वाले फ्रेज में राइटर ने इन्हीं वर्ड्स को रिपीट करके लिख दिया है, तो यहाँ एक स्पेशल फिगर स्पीच भी आ जाती है और वो आती है फ्रेंड्स कायस्मस। कायस्मस तो कायस्मस क्या है? ये एक ऐसी फिगर स्पीच है जिसमें ऑथर क्या करता है, वो पहले ही फ्रेज को बाद वाले क्लॉज में रिपीट कर देता है। बात क्लियर हो गई फ्रेंड्स? तो चलिए ये ये जो पोएम है ये इंपॉर्टेंट बातें आपको बता दी, चलिए इसको नोट कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। चलिए फ्रेंड्स अब हम बात कर लेते हैं जॉन कीट्स की सबसे इंपॉर्टेंट पोएम और जिससे अक्सर क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, वो है friends ode on nightingale. Ode और फ्रेंड्स इस नाइटिंगेल के नाम मुझे याद आया, एक टीजीटी में क्वेश्चन आया था कि जो नाइटिंगेल है ये पोएम किसने लिखी है। वहाँ ओड ऑन नाइटिंगेल नहीं था, वहाँ केवल नाइटिंगेल था। नाइटिंगेल्स किसने लिखी है? तो जो नाइटिंगेल्स एक्चुअल में वो राइटर ने जो क्वेश्चन उठाया था वो फ्रेंड्स रॉबर्ट ब्रिजेज की एक पोएम है जो इंटरमीडिएट में लगी हुई है, वहाँ उस पोएम की वहाँ बात की थी। तो कुछ लोग गलत भी कराए थे उसको। तो फ्रेंड्स एक चीज़ और बता दूं, जो हमारे टीजीटी एस्पायरेंट हैं उनके लिए जो सिलेबस हमारा इंटरमीडिएट का है उसमें जो पोएम्स लगी हुई हैं या ऑथर्स लगे हुए हैं, किस लेसन के कौन से ऑथर हैं वो भी आप एक बार याद कर लें। बहुत बड़ा इशू नहीं है, लेकिन एक क्वेश्चन आपका आने के वहाँ चांसेस होते हैं। तो ओड ऑन नाइटिंगेल बड़ी फेमस पोएम मानी जाती है और फ्रेंड्स ये इन्होंने लिखी 19 में, यानी 1819 में, और ये पब्लिश हुई उसके एक साल बाद यानी 1820 में। क्लियर फ्रेंड्स? और नाइटिंगेल का मतलब क्या होता है? ये बुलबुल होता है। और एक्चुअल में देखिए जो ऑथर हैं वो बड़े उदासी में थे। उदासी का कारण था कि उनका जो भाई था, भाई की ट्यूबरक्लोसिस से मौत हो गई थी। और फ्रेंड्स नर्सिंग के दौरान, भाई की सेवा करने के दौरान ही एक सीवियर कोल्ड का जो अटैक है वो जॉन कीट्स पे हुआ। और इवन कुछ क्रिटिक्स ने कहा कि ये एक सिंबल है, ये जो आने वाली उसकी फैमिली डिजीज है यानी ट्यूबरक्लोसिस, उस ट्यूबरक्लोसिस का ये पहला अटैक था, मीन्स पहला सिम्टम था जब जॉन कीट्स को ट्यूबरक्लोसिस का असर दिखाई दिया था। तो फ्रेंड्स चलिए बात कर लेते हैं कि ये जो पोएम लिखी गई है, the poem was written just after the death of Keats brother Tom, just after the death of his brother Tom. और टॉम की डेथ किससे हुई थी? वो हुई थी फ्रेंड्स ट्यूबरक्लोसिस से। और इवन जो जॉन कीट्स की खुद की डेथ हुई थी वो भी ट्यूबरक्लोसिस से ही हुई थी। और फ्रेंड्स ये जो पोएम लिखी गई, ये जब जॉन कीट्स ने लिखी तो वो कहाँ थे? वो अपने फ्रेंड, अपना जो भाई है उन, सॉरी, अपना जो दोस्त है एक चार्ल्स ब्राउन, चार्ल्स ब्राउन के यहाँ वो ठहरे हुए थे। Poem was written when Keats was staying his friend Charles Brown. बात क्लियर हो गई? यानी जब वो चार्ल्स ब्राउन के पास ठहरे हुए थे तब उन्होंने इस पोएम की रचना की। और फ्रेंड्स ये जो पोएम है ये मोस्ट पर्सनल उनकी जो ओड है ये मानी जाती है। Keats ode was the, this ode was the most personal ode of John Keats. Clear? और फ्रेंड्स ये फोर टू फाइव ओड्स, यहाँ जो ग्रेट ओड्स, अ, जॉन कीट्स ने लिखी उनमें से ये नंबर वन पे यही ओड मानी जाती है। और एक चीज़ और बता दूं फ्रेंड्स, कई बार कुछ जो पोएम्स हैं, जो इंपॉर्टेंट पोएम्स होती हैं, उनकी ओपनिंग लाइंस आ जाती हैं। तो हमें जो भी इंपॉर्टेंट पोएम है किसी ऑथर की, उसकी हमें ओपनिंग लाइन जो है वो हमें पता होनी चाहिए कि कौन सी पोएम किस लाइन से ओपन होती है। तो इसकी ओपनिंग लाइन की बात करें तो इसमें लिखा है ऑथर ने कि my heart aches and a drowsy numbness pain. My heart aches, और एक्स का मतलब होता है फ्रेंड्स क्या होता है? दर्द पहुंचाना या चुभन होना। My heart aches and a drowsy numbness pain pains, कि जो मेरा हृदय है उसमें एक महसूस करता हूँ, मीन्स हृदय में मुझे दर्द सा उठता है। और ड्रोसी कहते हैं फ्रेंड्स एक निंद्रा में, यानी नींद सी आ जाना, कि मेरे जो अंग हैं उनमें दर्द के कारण क्या होता है, एक शिथिलता, शिथिल सा, शिथिलता सी आ जाती है, यानी मुझे कैसा महसूस होता है कि जैसे मैं सो रहा हूँ, मैं नींद में हूँ, ऐसा मैं शरीर मेरा ढीला पड़ जाता है। और इस पोएम की अगर बात करें तो फ्रेंड्स ये लिखी गई है इन टेन लाइन स्टेंजाज, यानी दस लाइन का स्टेंजा है उसमें लिखी गई है। एक और फेमस इसकी कोट आती है, the weary, the weariness the fever and the fret, the weariness the fever and fret, कि जो वियरीनेस है, वियरीनेस क्या होती है फ्रेंड्स, जो थकान है, थकान है, फीवर है यानी जो दर्द है, और जो फ्रेट है, फ्रेट कहते हैं फ्रेंड्स तड़प को, कि ये चीज़ें हैं और ऐसी हैं कि जहां लोग मिलजुल कर बैठते हैं और वो थकान में हैं, पीड़ा में हैं, कि वो सब मिलजुल कर बैठे और बैठ के अपने जो दर्द हैं वो मिल बांटे, एक दूसरे को अपने दर्द बताएं। ऐसा यहाँ इस लाइन में ऑथर ने कहने की कोशिश की है। क्लियर? तो चलिए फ्रेंड्स नोट कर लेते हैं और स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स एक और बड़ी प्यारी कोट है इस पोएम की, उसको हम यहाँ देख लेते हैं। क्या है? Where beauty can't keep her lustrous eyes, where beauty can not keep her lustrous eyes, कि जहां जो सुंदरता है, वो जो सुंदरता है किसकी, एक महिला की सुंदरता है, एक नारी की सुंदरता है, वो ना बच सके। मीन्स एक जो नारी है वो अपनी सुंदरता को ना बचा सके, ऐसा इस लाइन में कहा है। और आगे ऑथर कह रहे हैं कि thou was not born for death immortal bird, thou was not born for death इमोर्टल बर्ड। वो इमोर्टल बर्ड इसको कह रहे हैं कि एक अमर पक्षी। और अमर पक्षी कौन है फ्रेंड्स? ये जो नाइटिंगेल है, नाइटिंगेल को ऑथर ने कहा है John Keats ने कि अरे अमर पक्षी, thou was not born for death, कि तुम मृत्यु के लिए पैदा नहीं हुए हो। हे अमर पक्षी, तुम मरने के लिए पैदा नहीं हुए हो। Clear friends? No hungry generations tread thee down. और आगे कहते हैं no hungry generations tread thee down. और जो भूखी मानवता है, कि कोई भी भूखी मानवता है वो तुम्हें ट्रेड डाउन नहीं कर सकती। मीन्स जो भूखी मानवता है, हे अमर पक्षी, तू मरने के लिए नहीं पैदा हुआ, और जो भूखी मानवता है वो तेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकती। Clear friends? और आगे एक बड़ी फेमस लाइन है, was it a vision और a waking dream, was it a vision और अ वेकिंग ड्रीम, कि मैं कोई सपना देख रहा हूं या मुझे कोई दृश्य दिखाई दे रहा है, कोई नज़ारा मुझे दिखाई दे रहा है। विजन का मतलब होता है कोई दृश्य है, या मैं कोई सपना देख रहा हूँ। कैसा सपना? जागते हुए कोई मैं, वेकिंग ड्रीम। कभी-कभी फ्रेंड्स ऐसा होता है जब हम आलस में होते हैं, इंडोलेंस में होते हैं, और अक्सर ये सिचुएशन हमारी दोपहर के समय में होती है, जब गर्मी आती है, गर्मियों की जो दोपहर होती है, कि हम सोते रहते हैं लेकिन नींद में सो होने के साथ साथ हमें पता रहता है बाहर क्या हो रहा है। तो वही बात यहाँ ऑथर कह रहे हैं वेकिंग ड्रीम, कि मुझे लगता है कि या मैं कोई ये विज़न देख रहा हूँ, मैं सपना देख रहा हूँ, मीन्स कोई दृश्य मुझे दिखाई दे रहा है, या मैं वास्तव में ऐसा लग रहा है कि जागते हुए कोई सपना देख रहा हूँ। Fled is the music, do I wake or sleep. Fled is the music, और आगे कहते हैं कि फ्लेड इज द म्यूजिक, जो संगीत है वो चला गया, वो भाग गया। और कहते हैं do I wake और स्लीप। अब यहाँ क्वेश्चन पूछते हैं ऑथर अपने आप से, क्या मैं जाग रहा हूँ या सो रहा हूँ। और ये फ्रेंड्स क्या है, ये इस पोएम की लास्ट लाइन है। क्लियर फ्रेंड्स? तो लाइंस हम डिस्कस कर चुके हैं। अब हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम डिस्कस करते हैं ऑथर के बारे में।
देखिए, चूंकि जॉन कीट्स है, जॉन कीट्स की जो डिज़ायर्स थी वो अनफुलफिल्ड रही। एक छोटा बच्चा बहुत थोड़ी सी उम्र में एक्सपायर हो जाता है। तो शैली ने जो कहा है जॉन कीट्स को, वो कहा है the inheritors of unfulfilled renown. Means एक ऐसा व्यक्ति कि जिसकी जो प्रसिद्धि है वो प्रसिद्धि को ना पा सका हो और प्रसिद्धि पाने से पहले ही वो मर गया। क्लियर फ्रेंड्स? तो शैली ने कहा है, Shelley called Keats the inheritor inheritors of unfulfilled renown. Friends, John Keats ने एक लेटर में कहा कि I have loved the principle of beauty in all things. Keats wrote in a letter, I have loved the principles of beauty. कि मुझे जो प्रेम हुआ है, मैंने प्रेम किया है, वो किससे? जो प्रिंसिपल्स ऑफ ब्यूटी यानी सुंदरता के सिद्धांत हैं, उनसे मुझे प्रेम हो गया है। और फ्रेंड्स, जॉन कीट्स की जितनी इंपॉर्टेंट पोएम है उतने ही लिटरेरी इंपॉर्टेंस के उनके लेटर्स हैं। उनमें भी उन्हें बहुत सारे पॉइंट्स निकल के आते हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस उनके लेटर से ही निकल आते हैं। तो चलिए उसको भी हम नोट करते चलेंगे साथ साथ, लेकिन फिलहाल आप इसको नोट करते चलिएगा। मैथ्यू अर्नोल्ड ने जॉन कीट्स के बारे में एक बात कही है, और वो क्या कही है कि ही इज़ विद शेक्सपियर, कि जो जॉन कीट्स है वो तो शेक्सपियर के बराबर है। क्लियर फ्रेंड्स? तो किसका कमेंट रहा है? Matthew Arnold. He is with Shakespeare. और ये ही किसकी बात हो रही है फ्रेंड्स? जॉन कीट्स की। फ्रेंड्स, जॉन कीट्स पे एक पेस्टोरल इलेजी रही है, और वो रही है जॉन कीट्स के जो कंटेम्पोरेरी थे, इनके एक फ्रेंड थे पीबी शैली, पीबी शैली ने लिखी, और उसका नाम क्या था फ्रेंड्स? वो था एडोनिस। और एडोनिस में शैली ने कहा, और क्या कहा एडोनिस में? देखिए जो डेथ हुई थी John keats की वो हुई थी कंजप्शन के कारण। और हाँ, एक चीज़ बता दूं फ्रेंड्स, कई बार ये जो ट्यूबरक्लोसिस है इसकी, इसके बदले एक दूसरा वर्ड आ जाता है, वो आता है कंजप्शन। तो कंजप्शन का मतलब भी ट्यूबरक्लोसिस होता है, उसमें आप कंफ्यूज बिल्कुल भी ना हो। और मुझे लगता है एक बार ये क्वेश्चन आया भी ये कंजप्शन, इसलिए मुझे ध्यान आ गया। तो फ्रेंड्स जो एडोनिस को रेफर करते हुए जॉन, जो John keats के बारे में शैली ने कहा, क्या कहा कि I have dipped my pen in consuming fire for his destroyers. I have dipped my pen, कि मैंने जो अपना पेन डिप किया है वो किस में डिप किया है? Consuming fire for his destroyers. His destroyers. कि एडोनिस को लिखते हुए कि उसके जो डिस्ट्रॉयर्स हैं उनकी फायर में, कंज्यूमिंग फायर, उनके एक ऐसी आग जो सबको निगल लेती है, उस आग में मैंने अपना पेन डिप किया है और तब जाके मैं इस एडोनिस को लिख पाया हूँ। और एक्चुअल में फ्रेंड्स यहाँ अगर डिस्ट्रॉयर की बात आ रही है, यानी नष्ट करने वाले, किसको, John keats को नष्ट करने वाले, तो वो हैं editors of Quarterly Review and Blackwood magazine. Editors of Quarterly Review and Blackwood magazine, जिन्होंने बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया और इतना ज़्यादा क्रिटिसाइज़ कर दिया कि एक छोटा बच्चा, एक यंग लैड जो पोएट्री लिखनी जिसने शुरू की है, उसको आप इतना क्रिटिसाइज़ कर दो कि वो कहीं उसका मोरल ही डाउन ना हो जाए। क्लियर फ्रेंड्स? तो चलिए एक और बड़ी कोट आती है, बड़ी फेमस कोट आती है कि first in beauty should be first in might, कि जो सुंदरता में फर्स्ट है, सुंदरता में सबसे आगे है, उसे शक्ति में भी सबसे आगे होना चाहिए। किसने कहा फ्रेंड्स? John keats ने। और किसमें कहा? हाइपेरियन में। First in beauty should be first in might.
कि जो सुंदरता में प्रथम है उसको शक्ति में भी प्रथम होना चाहिए। क्लियर फ्रेंड्स? तो चलिए नोट कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं। जॉन कीट्स ने एक बात और कही है अपने फ्रेंड को। फ्रेंड एक्चुअल में कौन था? हैमिल्टन था। और हैमिल्टन को इन्होंने कहा, लिखते हुए उस एक लेटर में लिखा कि we hate poetry that has a palpable design. We hate the poetry that has a palpable design. और किस में कहा friends? John Keats to in a letter to his friend. और फ्रेंड का नाम था फ्रेंड्स हैमिल्टन। क्लियर कि we hate poetry that has a palpable design, कि हमें एक ऐसी पोएट्री से नफरत करनी चाहिए, घृणा करनी चाहिए जिसका जो डिज़ाइन है वो पैल्पेबल होता है, यानी जो स्पष्ट होती है, कि पोएट्री कभी स्पष्ट नहीं होनी चाहिए। क्लियर? और अगर कोई पोएट्री स्पष्ट है तो हमें उससे नफरत करनी चाहिए। एक और पोएट्री के बारे में एक और बड़ी फेमस बात कही है कि poetry should surprise by a fine excess. Poetry should surprise by a fine excess, E X C E double S. Clear friends? और कीट्स सेड, क्या कहा कीट्स ने कि पोएट्री को सरप्राइज करना चाहिए बाय ए फाइन एक्सेस, एक फाइन एक्सेस के द्वारा। और एक चीज और कही है कि poetry, if a poetry does not come as the leaves to a tree, if poetry does not come as naturally as the tree, uh, as the leaves to tree, it should not to come. कि अगर पोएट्री ऐसे नहीं आती जैसे कि एक पेड़ से पत्ती आती हैं, तो हम, हमें, तो उस पोएट्री को जो है वो आना ही नहीं चाहिए। Clear friends? Poetry Keats said, क्या कहा फ्रेंड्स कि if poetry should come as naturally as leaves to a tree. Clear friends? If poetry should come as naturally, कि पोएट्री जिस जितनी नेचुरली जितनी की लीव्स आती हैं एक पेड़ पर उतनी नेचुरली अगर वो नहीं आती तो it had better not to come at all, it had better not to come at all. तो ये अच्छा है कि वो आए ही ना, यानी पोएट्री को नेचुरली आना चाहिए। जैसे विलियम शेक्सपियर, विलियम वर्ड्सवर्थ ने कहा है कि poetry is a spontaneous और फ्लो ऑफ पावरफुल फीलिंग्स, की जो पोएट्री है वो क्या है, जो पावरफुल फीलिंग्स है हमारी उनका ही एक स्वतः स्फुटन होती है। क्या होती है फ्रेंड्स? पोएट्री। तो ऐसे ही बिल्कुल सिमिलर एग्जाम्पल यहाँ है, यहाँ भी उसी वे में कहने की कोशिश की है जॉन कीट्स ने कि पोएट्री अगर वैसे उतनी नेचुरली नहीं आ रही है जितनी की आनी चाहिए, जितनी की लीव्स होती हैं, तो बेटर है कि ऐसी पोएट्री आए ही ना। फ्रेंड्स, लेक्चर तो काफ़ी लेंदी नहीं हुआ है, लेकिन चूंकि आगे जो आपको प्रॉमिस किया है मैंने बाकी ऑथर्स देने का, तो उस प्रोजेक्ट पे भी काम करना है, तो आज का लेक्चर यहीं कंप्लीट करते हैं। और हाँ फ्रेंड्स, एक क्वेश्चन और था, अक्सर एग्जाम में आता है कि जो कीट्स की ओड हैं वो कैसी हैं। ये 2013 में भी एग्ज़ाम में आया था, शायद पीजीटी के एग्ज़ाम में क्वेश्चन था, और किसी सब्सक्राइबर ने, किसी फ्रेंड ने कमेंट भी किया था कि सर ये बता दीजिएगा, तो मैंने कहा था हाँ डेफिनेटली इस लेक्चर में बताऊंगा जॉन कीट्स के। तो जॉन कीट्स की ओड की अगर हम बात करते हैं तो वो फ्रेंड्स ओड हैं, रेगुलर ओड्स कहलाती है जॉन कीट्स की ओड, और रेगुलर होने के साथ साथ उसका दूसरा नाम होता है पिंडारिक। यानी जो रेगुलर ओड की अगर बात करें तो पिंडारिक ओड को हम रेगुलर ओड कहते हैं, और जॉन कीट्स की जो ओड है वो पिंडारिक है, या आप कह सकते हैं रेगुलर ओड। क्लियर फ्रेंड्स? चलिए यहाँ लिख देता हूँ मैं ओड, पिंडारिक और regular odes. Clear friends? Friends आजकल कल से जब से हमने अनाउंस किया है चैनल पर जो हैंड रिटन नोट्स हैं मेरे, जितने भी लेक्चर्स हैं उनकी जो डिजिटल कॉपी है तो वो प्रोवाइड कराने के लिए तो बहुत सारे लोगों के कमेंट आ रहे हैं। और एक्चुअली देखिए कम्युनिटी टैब में मैंने क्वेश्चन डाल दिया था, डिटेल बता दिया था क्या है उसमें, कैसे है, क्या चीज़ें मिलने वाली हैं।
और TELEGRAM पे भी मैंने मैसेज डाल दिया है। तो फ्रेंड्स पहली बात तो आप उसको परचेज करने से पहले मैं ये कहूँगा कि जो थोरोली आप उसको स्टडी कर लें। और फिर से मैं कह रहा हूँ, अगर आपने चैनल पे जो मैं काम करा रहा हूँ ये नोट्स आपने बना लिए हैं तो आपको उसको लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। वो कुछ नहीं है, जो मेरे ये मेरे लेक्चर्स हैं इनकी मेरी हैंड रिटन कॉपीज़ हैं। अदरवाइज़ आप लेंगे, आप कहेंगे जी हैंड रिटन है, मुझे समझ नहीं आ रही, मुझे मज़ा नहीं आ रहा, बहुत सारी बातें मन में हो सकती है फ्रेंड्स। और तो बेटर है कि आप पहले उस कमेंट पे जाइएगा जहाँ वो अनाउंस की है कि वहाँ क्या है, कैसे है, कौन सी चीज़ें उसमें मिलने वाली है। अदरवाइज़ आप क्वेरी करते हैं और ना चाहते हुए मुझे क्वेरी का आंसर देना पड़ता है। और फ्रेंड्स उसमें देखिए डेफिनेटली टाइम का लॉस तो होता ही है, और टाइम ये आपके लिए टाइम है, आपके लिए सारी मेहनत हो रही है, और जो टाइम का लॉस है तो इस पर भी कहीं ना कहीं आप पर इफ़ेक्ट पड़ने वाला है। तो उस पर आप पूरी तरह से पहले श्योर हो जाइएगा कि आपको वो लेनी है या नहीं लेनी है। और फ्रेंड्स एक चीज़ और हो सकती है, हो सकता है आप उसको लेने के बाद सेटिस्फाई ना हुए हों। एक आधे व्यक्ति का मेरे पास कमेंट आया था कि जी मैं सेटिस्फाई नहीं हुआ है, तो मैंने कहा ठीक है भाई, आपका पैसा आपको रिफंड हो जाएगा। तो अगर आप में से भी कोई है कि सेटिस्फाई नहीं है, लगता है हाँ जी मुझे ठग लिया या मज़ा नहीं आ रहा है, तो फ्रेंड्स नेवर माइंड, आप मुझे कमेंट करके पर्सनली बता दीजिएगा, FACEBOOK पे कमेंट कर दे या इंस्टा में मुझे पर्सनली मैसेज कर दे, आपका पैसा मैं रिफ़ंड कर दूंगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ हम कोई बिजनेस नहीं कर रहे हैं और जो भी यहाँ है वो नॉमिनल चार्जेज हैं, इसके अलावा कुछ नहीं है, ताकि इनकी वैल्यू आपको पता लगे। तो चलिए फ्रेंड्स, बहुत सारी बातें हैं कहने को, तो चलती रहेंगी बातें, कहते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Now thanks for watching this video. Hello friends, हम सीख रहे हैं John Keats, और फ्रेंड्स John Keats पर काफ़ी कुछ हम स्टडी भी कर चुके हैं, लेकिन फ्रेंड्स अभी भी ऐसा लगता है कि कुछ पॉइंट्स अभी बच गए हैं जो आपसे शेयर करना बड़ा ज़रूरी है। फ्रेंड्स कुछ जो इम्पोर्टेंट बातें हैं वो कीट्स की Biography को लेकर हो सकती हैं, कीट्स के वर्क्स को लेकर हो सकती हैं, या कीट्स की पर्सनल लाइफ को लेकर हो सकती है। तो उन इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स को आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो चलिए फ्रेंड्स लेट्स स्टार्ट। देखिए, मैथ्यू आर्नोल्ड ने John Keats के बारे में कमेंट्स किए हैं, और सबसे पहला कमेंट तो रहा है कि Keats is enchantingly and abundantly, abundantly, abundantly sensuous.
देखिए फ्रेंड्स, एन्चेंटिंगली कहते हैं बड़े मोहक तरीके से और अबंडेंटली कहते हैं प्रचुर तरीके से। और सेंसुअस का अर्थ होता है फ्रेंड्स कोई ऐसी वस्तु जिसको इंद्रियाँ जो हैं वो समझ लेती हैं, जिसको हमारे सेंस ऑर्गन समझ पाते हैं, या जिसको हम सिंपल भाषा में कह देते हैं इंद्रिय ग्राही को। तो कीट्स को कहा है मैथ्यू अर्नोल्ड ने कि जो John keats है वो एन्चेंटिंगली एंड अबंडेंटली सेंसुअस है। इसी के अलावा एक और क्रिटिकल कमेंट, अ, John keats को लेकर आर्नोल्ड ने किया, वो कहा कि Keats had flint of iron in him. यहाँ एक नया वर्ड आया फ्रेंड्स, फ्लिंट, और इस फ्लिंट का मतलब होता है कठोर। एक पत्थर होता है जिसे हम चकमक पत्थर कहते हैं, जो लोहे से भी कठोर होता है। तो यहाँ कीट्स को क्या कह दिया कि वो कैसा कठोर है, लोहे के जैसा कठोर है। क्लियर फ्रेंड्स, दोनों पॉइंट क्लियर हैं, बड़े अच्छे हैं, और एग्जाम में ये दोनों क्रिटिकल कमेंट्स जो हैं अक्सर आते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स John keats ने एक प्ले लिखा और उस प्ले का नाम था Otho the great. John Keats Otho the great. और इसकी अगर बात करें प्ले की तो ये क्या था फ्रेंड्स, ये था ट्रेजेडी। और कितने एक्ट में, इन 5 एक्ट्स। और फ्रेंड्स एक चीज़ और है, जो ऑथर प्ले लिखते हैं, ऑथर से मतलब जो पोएट्स प्ले लिखते हैं, उनके जो प्लेज होते हैं उनको हम कहते हैं पोएटिक प्ले। क्लियर फ्रेंड्स, क्योंकि वो लिरिकल होते हैं, उनमें जो लिरिक की क्वालिटी होती है वो नेचुरली होती है। Who killed John Keats, I say who killed John Keats, कि John keats को किसने मारा है। Who killed John Keats, John Keats को कितने, किसने मारा, आई से क्वार्टरली, कि मैं कहता हूं John keats को अगर मारा है तो वो किसने मारा है, वो मारा है क्वार्टरली ने। और क्वार्टरली क्या है फ्रेंड्स, जो क्वार्टरली रिव्यू और एडिनबर्ग रिव्यू दो मैगजीन्स थी जिनमें एंडीमियन का जो हार्श क्रिटिसिज्म था उसी को लेके ये जो कमेंट रहा है, ये कमेंट रहा है लॉर्ड बायरन का। लॉर्ड बायरन ने कहा मुझे पता है John keats को किसने मारा, John keats को जो मारा है वो मारा है क्वार्टरली ने। बात क्लियर फ्रेंड्स।
Lord Byron. इसके अलावा फ्रेंड्स बात करते हैं कि कीट्स ने जो वर्ड्सवर्थ को कहा है, कीट्स ने एक क्रिटिकल कमेंट वर्ड्सवर्थ के लिए किया और वो क्या कहा, the egotistical sublime. Keats called Wordsworth the egotistical sublime. अब इगोटिस्टिकल सबलाइम का मतलब होता है फ्रेंड्स कोई प्रतापी या कोई शानदार व्यक्ति। क्लियर? इगोटिस्ट तो आप जानते हैं, एक ऐसा व्यक्ति जो अहंकारी होता है, जो केवल अपने ही बारे में सोच, सोचता है, उसको इगोटिस्ट कहा जाता है। और ये जो सबलाइम है, सबलाइम का मतलब होता है friends of high level, of high quality. Clear friends? एक बड़ा फेमस नाम रहा है tender is the night, tender is the night. और ये फ्रेंड्स क्या रहा है, ये एक्चुअल में एक नॉवल का टाइटल रहा है टेंडर इज द नाइट। और इस टेंडर इज द नाइट की बात करें तो ये जो नॉवल लिया गया है इस लाइन से लिया गया है, और ये लाइन रही है जॉन कीट्स की एक पोएम में रही है, tender is the night and haply the queen moon is on her throne. अब समझिए इस बात को कि टेंडर इज द नाइट की जो रात है वो बड़ी कोमल है। कैसी को है रात? वो कोमल है। एंड हैपली, और हैपली का मतलब होता है फ्रेंड्स शायद, perhaps, the queen moon is on her throne. जो चंद्रमा है, जो चांद की रानी है, वो अपने थ्रोन पर है। और थ्रोन क्या होता है फ्रेंड्स? जो गद्दी होती है, जो तख्त होता है, उसको हम थ्रोन कहते हैं। और देखिए यहाँ जो मून है, मून को शायद आप कंफ्यूज हो सकते हैं इस क्वेश्चन को लेके कि मून के लिए यहाँ हर यूज हुआ है। फ्रेंड्स देखिए जो मून है, मून क्या है? चांद। और हम चांद को अगर बात आती है किसमें, Hindi लैंग्वेज की अगर हम बात करते हैं तो चांद को हम क्या मानते हैं? चंदा मामा दूर के। तो मैस्कुलिन हम चांद को मानते हैं। कभी चांद निकल आता है तो हम क्या कहते हैं? चांद निकल आया। हम ये नहीं कहते चांद निकल आई। क्लियर? तो देखिए लैंग्वेज की कैसी नेचर होती है। जो Hindi है वो तो चांद को मानती है क्या? मैस्कुलिन मानती है, यानी पुरुष मानती है। लेकिन अब English है फ्रेंड्स, जो English है वो जो टेंडर थिंग्स होती हैं, जो ब्यूटी वाली चीज़ें होती हैं या कोमल चीज़ें होती हैं, डेलिकेट थिंग्स होती हैं, उनको वो फेमिनिन मानती है। तो English में जो चांद है, जो मून है, उसको क्या माना जाता है? फेमिनिन, और उसके लिए यहाँ यूज़ किया है her. Clear friends? Tender is the night and haply the queen moon is on her throne. की जो रात है वो बड़ी सुहानी है, बड़ी कोमल है और चांद की देवी अपने तख्त पर आसीन है।
ये जो लाइन है फ्रेंड्स ये ली गई है ओड टू अ नाइटिंगेल से, ode to a nightingale. Clear friends? लेकिन अब जो बात हम कर रहे थे पहले कि टेंडर इज द नाइट, ये क्या है? ये एक नोवेल का टाइटल है। किस नोवेल का टाइटल है आगे डिस्कस करते हैं। चलिए पहले इसको नोट कर लें फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स जो टेंडर इज द नाइट ये एक नॉवल है by Scott Fitzgerald. Clear friends? Scott Fitzgerald एक ऑथर रहे हैं, नॉवलिस्ट रहे हैं। उन्होंने जो अपने नॉवल का टाइटल लिया वो जॉन कीट्स की जो लाइन है ओड टू नाइटिंगेल की, उससे लिया। क्लियर फ्रेंड्स? और कीट्स को जाना जाता है तो कीट्स ने एक टर्म इंट्रोड्यूस किया और वो टर्म क्या था फ्रेंड्स? वो था नेगेटिव कैपेबिलिटी। नेगेटिव कैपेबिलिटी नाम आपने डेफिनेटली नेगेटिव कैपेबिलिटी का सुना होगा। ये फ्रेंड्स एक लेटर में जॉन कीट्स ने इंट्रोड्यूस किया इन दिसंबर 1817 में। और जो नेगेटिव कैपेबिलिटी का मतलब क्या है वो है फ्रेंड्स, चलिए अभी डिस्कस कर लेते हैं हम नेगेटिव कैपेबिलिटी को भी साथ साथ। हालांकि ये लिटरेरी टर्म्स का विषय है लेकिन कोई बात नहीं जब ऑथर ने दिया है। देखिए, when a man is capable of being in uncertainties, पहले तो डिफाइन कर दूं, when a man is incapable और किसके, sorry, when a man is capable of being in uncertainties. देखिए इससे समझिए कि जब कोई व्यक्ति कैपेबल होता है, समर्थ होता है, किसमें फ्रेंड्स? बीइंग इन अनसर्टेनिटीज में, अनिश्चितता में, मिस्ट्रीज, मिस्ट्रीज में, रहस्य में, डाउट्स में। Clear friends? Capable of being in uncertainties, mysteries, doubts without any irritable reaching और बिना किसी इरिटेबल रीचिंग के। इरिटेबल रीचिंग से मतलब है बिना किसी पॉइंट पर पहुंचे हुए, after fact and reason. Means जब कोई व्यक्ति अनसर्टेनिटी में होता है, यानी अनसर्टेनिटीज यानी अनिश्चितता में होता है, रहस्य में होता है या डाउट्स में होता है, तो बिना किसी भी फैक्ट और फैक्ट और रीजन के बाद वो किसी निष्कर्ष पे नहीं पहुंचता। तो वो जो निष्कर्ष है उसका, जिस पे वो नहीं पहुंच रहा है, जिस पॉइंट पे वो नहीं पहुंच पा रहा है, वो क्या है फ्रेंड्स, वो ही नेगेटिव कैपेबिलिटी है। अब देखिए, नेगेटिव का मतलब होता है नकारात्मक और कैपेबिलिटी का मतलब होता है सामर्थ्य हमारी, यानी एक ऐसी सामर्थ्य, एक ऐसी पोटेंसी वो कैसी है जो नेगेटिव है। मीन्स जब हम नेगेटिव होते हैं, अनसर्टेनिटीज में होते हैं, मिस्ट्रीज में होते हैं, डाउट्स में होते हैं, तो हम किसी भी फैक्ट पे, किसी भी रीज़न पे नहीं पहुंच पाते और वो ही हमारी क्या है, नेगेटिव कैपेबिलिटी होती है। बात क्लियर फ्रेंड्स? आई होप ये टर्म क्लियर हो गया होगा। चलिए अब आगे बढ़ जाते हैं। देखिए कीट्स ने एक और चीज़ कही है, a poet is the most unpoetical of anything. एक जो पोएट होता है वो संसार में सबसे बड़ी अनपोएटिकल थिंग होती है। Clear friends? A poet is the most unpoetic of anything, कि जो पोएट होता है वो अनपोएटिक होता है। क्लियर फ्रेंड्स? इन एग्जिस्टेंस, अपने अस्तित्व में, अगर अस्तित्व की बात करें तो पोएट क्या होता है, जो पोएट होता है वो अनपोएटिक होता है। क्यों होता है? Because he has no identity. देखिए जो पोएट होता है उसकी कोई आइडेंटिटी नहीं होती, उसकी कोई पहचान नहीं होती, और उस पहचान ना होने के कारण जॉन कीट्स ने कह दिया उसको अनपोएटिक। बात क्लियर? पहचान क्यों नहीं होती? जिस भी पोएम में, जिस पोएम को लिख रहा है, जिस कैरेक्टर को लिख रहा है, वो उसी में ढल जाता है। बिल्कुल ऐसे ही सिंपल वे में समझ सकते हैं, जैसे एक एक्टर होता है, उसकी अपनी कोई पहचान नहीं होती, वो जिस रोल में, जिस रोल को वो प्ले करता है स्टेज पे, वो उसी में ढल जाता है। तो उसी तरह जॉन कीट्स कह रहे हैं कि एक पोएट क्या है, वो मोस्ट अनपोएटिक ऑफ एनीथिंग, वो मोस्ट अनपोएटिक होता है। क्लियर फ्रेंड्स? अनपोएटिकल और just a minute, not poetic, poetical of anything in existence because he has no identity, क्योंकि उसकी अपनी कोई पहचान नहीं होती। क्लियर? चलिए फिर आगे बढ़ते हैं।
फ्रेंड्स, पीबी शैली जो जॉन कीट्स के ही कंटेम्पोरेरी थे, और इन दोनों पोएट्स में एक समानता ये है कि ये दोनों ही रोमांटिक एज में थे, पहली बात। और दूसरी बात ये है कि दोनों ही बड़ी थोड़ी सी उम्र में, छोटी सी उम्र में चले गए थे। तो फ्रेंड्स, पीबी शैली ने जॉन कीट्स के लिए कहा कि John Keats was a Greek. क्या कहा है? कीट्स वॉज अ ग्रीक। और फ्रेंड्स देखिए, ग्रीक कहने के प्रति जो ग्रीक कहने का मतलब था वो फ्रेंड्स क्या था, जो ग्रीक कल्चर है उसके प्रति जो प्रेम था जॉन कीट्स को, उसके कारण ही पीबी शैली ने इसको ग्रीक कहा। इसके अलावा फ्रेंड्स पीबी शैली ने जॉन कीट्स को एक टर्म और दिया, one of, one of the inheritors of unfulfilled desire, one of the inheritors of unfulfilled desires, कि एक ऐसा इनहेरिटर जिसकी जो डिजायर्स हैं वो क्या रही है, अनफुलफिल्ड डिजायर्स रही हैं। मीन्स एक ऐसा व्यक्ति जिसकी जो डिजायर्स हैं, जो इच्छा रही है, वो अनफुलफिल्ड रही है, जो पूरी नहीं हुई। और एक्चुअल में फ्रेंड्स क्या डिजायर थी, इस बात को कमेंट क्यों किया ये भी मैं बता देता हूँ। देखिए, जॉन कीट्स की जो डिजायर थी to one of his friend, और जो डिजायर थी फ्रेंड्स वो थी I think I shall be among the English poets after my death. I think I shall be among the English poets after my death. कि मैं चाहता हूँ, क्या इच्छा है मेरी कि मैं ये चाहता हूँ, मैं समझता हूँ कि जब मैं मर जाऊँ तो मेरा जो नाम है, जो अंग्रेजी के पोएट हैं, जो English पोएट्स हैं, उनमें मेरा नाम लिया जाए। क्लियर फ्रेंड्स, पॉइंट क्लियर हुआ। और इसी बात को लेके मैथ्यू अर्नोल्ड ने कहा है, क्या कहा है कि ही इज विद शेक्सपियर, कि वो तो शेक्सपियर के बराबर है, शेक्सपियर के साथ रखा हुआ है। कीट्स का एक वर्क रहा है फ्रेंड्स एंडाइमियन। जो एंडाइमियन है, एंडाइमियन को क्या कहा, a trial of my powers of imagination, कि एक ट्रायल, मेरी जो कल्पना शक्ति है उस कल्पना शक्ति का एक ट्रायल। क्लियर, ट्रायल समझते हैं शुरुआत किसी चीज की।
A trial of the power of imagination, कि जो मेरी इमेजिनेशन पावर है उसका एक trial. Clear friends? Trial of the power of my imagination, मेरी इमेजिनेशन का एक ट्रायल, ये John keats ने एंडिमियन को कहा है। कीट्स पोएट्री जो थी फ्रेंड्स वो क्या थी? वो एक्चुअल में जो कीट्स का नाम लिया जाता है वो लव पोएट में लिया जाता है, लेकिन अगर पीबी शैली की बात करें तो इन दोनों में जहां समानता थी वहीं दोनों क्या थे, दोनों की जो पोएट्री में है उसमें एक अंतर था। और अंतर क्या था, जो कीट्स थे, कीट्स की पोएट्री फ्रेंड्स सेंसुअल थी, कीट्स की जो पोएट्री है वो क्या थी, वो लव पोएट्री थी। लेकिन अगर पीबी शैली की बात करें तो पीबी शैली की जो पोएट्री थी वो क्या थी, फुल ऑफ रिवॉल्यूशनरी स्पिरिट, एक क्रांतिकारी पोएट्री थी, एक विद्रोही पोएट्री थी, एक विद्रोही पोएट थे कौन, पीबी शैली। और जो कीट्स की पोएट्री है उसमें चूंकि रिवॉल्यूशनरी स्पिरिट नहीं थी, इस कारण जो पीबी शैली हैं वो कीट्स को, कीट्स की जो पोएट्री है उसको डिसलाइक करते थे। Clear friends? Keats poetry was devoid of revolutionary spirit, कि उस पर रिवॉल्यूशनरी स्पिरिट नहीं थी, so Shelley disliked Keats poetry. Friends background noise आप आज आपको फील हो रहा होगा, एक्चुअल में जो ये लेक्चर रिकॉर्ड हो रहा है ये लगभग पाँच बजे हैं अब, और रिकॉर्डिंग के बाद आपको इमीडिएट मिल जाएगा। आपके जो आपका प्रोजेक्ट चल रहा है उसमें फ्रेंड्स इतना बिजी हूँ कि लेक्चर रिकॉर्ड ही नहीं कर पा रहा था। और बेसिकली जो लेक्चर हैं वो सब मॉर्निंग में रिकॉर्ड होते हैं चार साढ़े चार पाँच बजे तक, तो उसमें चूँकि जो नॉइज़ है वो नहीं होता, उस टाइम सब सोए हुए होते हैं, लेकिन शाम के टाइम रिकॉर्ड करना पड़ रहा है तो ओबियसली थोड़ी इसमें नॉइज़ आपको मिलेगी, लेकिन कोई बात नहीं, काम चला लीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए इसको नोट भी कर लीजिएगा। फ्रेंड्स दो कैरेक्टर हैं, एक तो है पोरफायरो और उसकी बिलविड है मैडलिन। ये दो कैरेक्टर, एक पोएम है John keats की, वो है the Eve of Saint Agnes, Eve of Saint Agnes से लिए गए हैं पोरफायरो एंड Madeline, ये दो कैरेक्टर कहां से friends? The Eve of Saint Agnes से। क्लियर? चलिए friends, Compton Rickett, Compton Rickett ने एक कमेंट किया है जॉन कीट्स को लेके, और वो क्या कहा कि Keats is content to express her through in senses. Keats is, क्या कमेंट किया friends? Keats is content to express her, कि जो कीट्स है वो कंटेंट है। कंटेंट का मतलब होता है फ्रेंड्स संतुष्ट, सेटिस्फाइड, कि कीट्स जो है वो कंटेंट है, वो भरे हुए हैं। किससे भरे हुए? To express her, to express his through the senses, express not her him through the senses. Clear friends? क्योंकि वो अपने आप को एक्सप्रेस कर रहे हैं किसके थ्रू? वो सेंस के थ्रू कर रहे हैं एक्सप्रेस, इसलिए वो क्या है, उनको कहा है content to express with sense. Clear friends? Sorry, यहाँ कंटेंट टू एक्सप्रेस भी दोबारा लिखा गया, कोई बात नहीं। चलिए इसके बाद बात करते हैं फ्रेंड्स, कीट्स को एक हेलेनिस्टिक पोएट कहा जाता है। कीट्स वॉज अ हेलेनिस्टिक, और इस हेलेनिस्टिक का जो मतलब होता है फ्रेंड्स, हेलेनिस्टिक पोएट क्यों कहा जाता है? क्योंकि वो रिलेटेड थे किससे? Greek history, language and culture से। Related to Greek language, history and culture. और इसीलिए कमेंट भी जो कहा गया कि John Keats was a Greek, वो भी शायद यही रीज़न था कि इसको कीट्स को क्या कहा गया, हेलेनिस्टिक पोएट या एक ग्रीक कहा गया। क्लियर है फ्रेंड्स? देखिए कीट्स ने एक रिलेशनशिप दिखाया है, एक नेसेसरी रिलेशनशिप दिखाया है अपनी पोएम्स के माध्यम से, और किसमें? जॉय और सोरो के बीच। क्लियर फ्रेंड्स?
Keats established a necessary relationship between joy and sorrow. बात क्लियर है फ्रेंड्स? देखिए एक क्वेश्चन, अ, ये आपके एग्जाम में आया है कि कीट्स की एक पोएम थी जिसका उन्होंने फर्स्ट स्टेंजा जो है वो ड्रॉप कर दिया था। मीन्स जब वो पोएम पब्लिश हुई इन द ईयर 1820, 1820 में, तो जो उसका फर्स्ट स्टेंजा था वो पब्लिश नहीं हुआ, उसको जॉन कीट्स ने छोड़ दिया। और वो पोएम कौन सी थी? वो थी friends ode to melancholy. The original first stanza of the poem Ode to a Melancholy was dropped by Keats. और फ्रेंड्स पब्लिश कब हुई ये? 1820 में। क्लियर फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एग्जाम में पूछा गया है पीजीटी में। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ जाते हैं। फ्रेंड्स जॉन कीट्स की पोएट्री के अगर सबसे बड़ी क्वालिटी की बात आती है तो ओवरऑल जो क्वालिटी है जॉन कीट्स की पोएट्री की, उसके लिए एक वर्ड आता है सेंसुअसनेस। क्लियर फ्रेंड्स, यानी sensuousness is the characteristic of John Keats poetry. ये क्या है फ्रेंड्स? कीट्स पोएट्री, यानी कीट्स की पोएट्री की जो सबसे बड़ी क्वालिटी है, जो सबसे बड़ा कैरेक्टरिस्टिक है, वो क्या है? वो है सेंसुअसनेस। क्लियर फ्रेंड्स? और जॉन कीट्स के बारे में एक ईडियम अक्सर यूज होता है, एक फ्रेज आता है, और वो क्या है friends? Rap on the knuckles. Keats को कहा जाता है कि Keats was a victim of, कि कीट्स एक शिकार थे, किसके थे? रैप ऑन न्यूकल्स। और रैप ऑफ जो न्यूकल्स है इसका मतलब क्या है फ्रेंड्स? न्यूकल्स। तो रैप ऑफ न्यूकल्स है, इसका मतलब क्या है फ्रेंड्स? इसका मतलब है सीवियर क्रिटिसिज्म। सीवियर क्रिटिसिज्म। बात समझ में आ गई? तो एक सीवियर क्रिटिसिज्म का जो शिकार कहा जाता है वो जॉन कीट्स को कहा जाता है। फ्रेंड्स, जॉन कीट्स की एक पोएम रही है और उस पोएम का टाइटल है ला बैले डेम सेंस मर्सी। इसकी अगर थीम की बात करें तो इसकी थीम क्या है friends? A fatal magical love luring a man to his doom. A fatal and magical love luring to his doom. देखिए फ्रेंड्स, यहाँ एक डूम है, बड़ा अच्छा वर्ड है और ये वर्ड एक्चुअल में कई बार आपके जो वर्ड पावर है, मीन्स मीनिंग जब पूछा जाता है वहाँ तो उसमें आया है। और डूम का जो मतलब होता है वो फ्रेंड्स होता है वो कोई दुर्भाग्य, क्लियर, यानी बैड लक जिसको हम कह देते हैं। तो इसकी अगर थीम की बात करें तो एक फैटल और मैजिकल लव, फैटल कहते हैं फ्रेंड्स बिल्कुल मीन्स जानलेवा जिसको हम कह देते हैं वो फैटल होता है, जानलेवा, मैजिकल, लव ल्यूरिंग, और एक ऐसे व्यक्ति का लव ल्यूरिंग, एक ऐसे पुरुष का लव ल्यूरिंग जो कहाँ है, जो अपने डूम की तरफ जाता है, यानी जो उसको उसके दुर्भाग्य की तरफ ले जाता है। Clear friends, a fatal magical love luring to his doom. बात क्लियर है फ्रेंड्स। जॉन कीट्स की देखिए बहुत ज़्यादा इन्होंने नहीं लिखा, तीन चार साल का लाइफ स्पेन रहा है इनका, मीन्स जो एक लाइफ स्पेन से मतलब है मेरा यहाँ जो उनका लिटरेरी स्पेन रहा है वो थ्री टू फोर ईयर्स रहा है। और उस थ्री फोर ईयर्स में अगर हम बात करें, एक पर्टिकुलर ईयर आता है एटीन नाइनटीन, अठारह सौ उन्नीस, तो इसको कहा जाता है most productive year of Keats poetry, the most productive year of Keats poetry. बात क्लियर फ्रेंड्स? जॉन कीट्स की जो ओड्स हैं वो क्या है फ्रेंड्स, वो ज़्यादातर बताया था मैंने, वो रेगुलर ओड्स हैं। लेकिन अगर जॉन कीट्स की सोनेट की बात करें तो जॉन कीट्स ने जो सोनेट्स लिखी वो लिखी फ्रेंड्स इटालियन सोनेट्स, यानी जिनको हम दूसरा नाम देते हैं पेट्रार्कन सोनेट।
और you can say Italian sonnets. Clear friends? और सॉनेट्स को हम डिस्कस कर चुके हैं, इटालियन सॉनेट, पेट्रार्कन सॉनेट और आपकी English सॉनेट और स्पेंसेरियन सॉनेट, जहाँ फॉर्म्स ऑफ लिटरेचर हमने पढ़ी थी उसमें डिटेल से हम इसको हम डिस्कस कर चुके हैं। और अगर इसमें कोई डाउट है, राइमिंग पैटर्न या बहुत सारी चीज़ें समझनी है तो रिलेटेड लेक्चर आप वहाँ देख सकते हैं। Clear friends? Stop and consider, रुको और देखो। क्या देखो? Life is but a day. कितनी प्यारी लाइन कह दी फ्रेंड्स, रुको और देखो, जो जीवन है वो क्या है, वो तो एक दिन के लिए है। और ये जो प्यारी लाइन कही है फ्रेंड्स, स्लीप एंड पोएट्री में, ये पोएम है एक, sleep and poetry, sleep and poetry से लाइन ली गई है, stop and consider life is but a day. तो चलिए फ्रेंड्स नोट कर लेते हैं। फ्रेंड्स John Keats का एक वर्क रहा है और वो क्या रहा है, हाइपेरियन। ये एक्चुअल में एक ईपिक लिखने का प्लान था John Keats का, जो ब्लैंक वर्स में वो लिखना चाह रहे थे और इसी के साथ साथ टेन बुक्स में उसको लिखना चाह रहे थे। लेकिन फ्रेंड्स इसकी two and a part of the third, यानी दो बुक तो पूरी हो गई और तीसरी का थोड़ा पार्ट ही पूरा हो पाया। और ये जो बुक है मीन्स हाइपेरियन की अगर बात करें तो ये कभी कंप्लीट नहीं हुई। Planned to be in ten books, और किसमें है friends, in blank verse you can say. और कंप्लीट कितना हुआ, two and a part of the third. बात समझ में आ गई फ्रेंड्स। John Keats की जो पोएट्री है, John Keats की पोएट्री को शेक्सपियरियन कहा है किसी ने, और वो किसने कहा है, मैथ्यू अर्नोल्ड ने, कि Keats poetry was Shakespearean, was Shakespearean. और ये किसने कहा है फ्रेंड्स, मैथ्यू अर्नोल्ड का एक कमेंट रहा है। क्लियर कि John Keats poetry was not imitated in dead of Shakespeare, of Shakespeare but Shakespearean, कि जो शेक्सपियर की पोएट्री है वो डेड थिंग्स का इमिटेशन नहीं है, बल्कि ये तो एक शेक्सपियरियन पोएट्री है।
क्लियर फ्रेंड्स? और अगर हम बात करें तो जॉन कीट्स के लिए एक और कमेंट कहा है, वो कहा है Keats was not only the last, कि जो कीट्स थे वो लास्ट नहीं थे, but also the most perfect of the romantics, of the romantics, कि वो तो लास्ट नहीं थे बल्कि जो रोमांटिक्स है, रोमांटिक्स में सबसे जो परफेक्ट है, मोस्ट परफेक्ट अगर पोएट थे तो वो कौन थे? वो जॉन कीट्स थे। और ये क्रिटिकल रिमार्क रहा है फ्रेंड्स डब्ल्यू जे लॉन्ग का। क्लियर फ्रेंड्स? बहुत सारी बातें हम यहाँ कर रहे हैं, बहुत सारे पॉइंट्स हमने यहाँ डिस्कस कर लिए। फ्रेंड्स एक चीज़ और है कि जॉन कीट्स ने जो शेक्सपियर है, शेक्सपियर को कहा है परफेक्ट एग्जाम्पल, और परफेक्ट एग्जाम्पल किसका कहा है? ऑफ नेगेटिव कैपेबिलिटी का। According to John Keats, Shakespeare was the perfect example of negative capability. Clear? यानी नेगेटिव कैपेबिलिटी का परफेक्ट एग्जाम्पल अगर कोई है तो वो क्या है? विलियम शेक्सपियर है। फ्रेंड्स, अ, मुझे लगता है चार या पांच लेक्चर हम जॉन कीट्स पर हमारे आ गए हैं, और जितना भी ऑथर के बारे में इंपॉर्टेंट चीज़ें थी जो हमारे एग्जाम्स में पूछी जाती हैं उसके पॉइंट ऑफ व्यू से, उसको सबको हम डिस्कस कर चुके हैं। फ्रेंड्स इसी के साथ आज हमारे लेक्चर ख़त्म हो जाता है। नेक्स्ट लेक्चर हम डिस्कस करेंगे, या तो हम चार्ल्स लैम्ब लेते हैं या फिर पीबी शैली लेते हैं, इनमें से ही कोई ऑथर हम लेंगे। आप कौन सा चाहते हैं मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, जो आप कहेंगे मैं उसको स्टार्ट कर दूंगा। और फ्रेंड्स चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और फ्रेंड्स अपने फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर कर दें ताकि सबको quality material free of cost मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Now thanks for watching this video.